नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
September 2020 मंथ का current affairs यहाँ पर करेंगे। 26 september तक की न्यूज़ इसमें शामिल की गई है। इसको जल्दी बनाने का पर्पस ये है कि यूपीपीसीएस के हमारे जो एस्पिरेंट हैं वो इसको तैयार कर लें। लेटेस्ट के मंथ से ज़्यादा current affairs पूछा जा रहा है आजकल, तो september, अगस्त, जुलाई और जून बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है आपके लिए। वैसे तो पूरे साल current affairs हमने तैयार करवाया हुआ है। अगर आप यूपीपीसीएस के 2021 पेड कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो इन दो गिवन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरुआत करेंगे। एग्रीमेंट सबसे पहले देखेंगे september मंथ की। इन्फोसिस ने प्रोडक्ट डिज़ाइन फर्म जो कैलिडोस्कोप इनोवेशन है उसका अधिग्रहण कर लिया है। कभी-कभी ये सब चीज़ें पूछ ली जाती हैं। ये यूएस बेस्ड फर्म है, ठीक है। इन्फोसिस ने इसको बयालीस बिलियन में अधिग्रहित कर लिया या फिर खरीद लिया है सिंपल टर्म्स में। उसके बाद व्हाट्सएप ने साइबर सुरक्षा जागरूकता अभियान चलाने के लिए सीपीएफ के साथ साझेदारी की है। सीपीएफ क्या है? साइबर पीस फाउंडेशन है, ठीक है। फेसबुक का ही ओन्ड है व्हाट्सएप और इसने साइबर पीस फाउंडेशन के साथ अवेयरनेस चलाने के लिए किया है और अवेयरनेस कैंपेन के लिए पंद्रह हज़ार स्टूडेंट को ये पांच स्टेट में पहले फेज़ में अपना ट्रेन करेंगे। आपको पता है कि व्हाट्सएप से कितनी सारी फेक न्यूज़ जो है डिलीवर की जाती हैं, तो इसका उपयोग जो है साइबर अवेयरनेस बढ़ाने में करेंगे। ये कहने का मतलब है युवाओं को डिजिटली कौशल करने के लिए जो है एनसीडीसी ने लिंक्डइन के साथ समझौता किया है। एनसीडीसी लगातार कुछ एंटिटीज़ के साथ समझौता करती आई है, खासकर कोविड नाइन्टीन के बाद कभी जो है माइक्रोसॉफ्ट से कर रहे हैं, कभी फेसबुक से कर रहे हैं, तो इन पर आप एक बार देखिएगा। उसके बाद आईटीबीपी ने, इंडो टिबेटन बॉर्डर फोर्स ने समझौता किया है उत्तराखंड के साथ कि वहाँ पर एडवेंचर टूरिज्म को बढ़ावा देंगे। बस इतनी ही न्यूज़ थी यहाँ पर एग्रीमेंट में मोस्ट इंपॉर्टेंट। उसके बाद आ जाते हैं अब अपॉइंटमेंट्स पर। अपॉइंटमेंट में हमने देखा राजीव कुमार का जो कह सकते हैं नियुक्ति हुई थी, इनका अपॉइंटमेंट हुआ था ईसी के तौर पर, इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर, ठीक है। अशोक लवासा को एडीबी में चेयरपर्सन बनना था, उनकी जगह पर यहाँ आए हैं। ये सब चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद अवीक सरकार, अवीक सरकार जो है पीटीआई यानी press press trust of India के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं। इन्होंने विजय कुमार चोपड़ा को रिप्लेस किया है। अब पीटीआई के नए अध्यक्ष कौन है? अवीक सरकार। पीटीआई अलग है, पीआईबी अलग है। पीआईबी के इस समय बताइए कौन हेड है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के, आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। PTI press trust of India के हैं इस समय अवीक सरकार, दो दोनों में कंफ्यूज मत करिएगा। प्रमोद चंद्र मोदी ये जो है चेयरपर्सन बन गए हैं central board of direct taxes के, सीबीडीटी के नए चेयरपर्सन हैं प्रमोद चंद्र मोदी। छः महीनों के लिए इनका कार्यकाल बढ़ा दिया है। नए क्या है ये, मतलब ये पुराने थे, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया है। अभी आपने देखा होगा कोविड नाइन्टीन की वजह से महत्वपूर्ण जो पद हैं उनमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है, जो मतलब एग्जिस्टिंग थे उन्हीं के कार्यकाल को लगातार बढ़ाया जा रहा है।
तो एक तरीके से परीक्षार्थियों का काम आसान हो रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अपॉइंटमेंट्स यूपीपीसीएस प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सीवीसी के जो इस समय मतलब हेड बने थे आपके जून मंथ में, और सीआईसी यानी हमारे चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और सेंट्रल विजिलेंस विजिलेंस कमिश्नर जो बने हैं, उनके नाम जरूर देखिएगा आप। कोमोडोर हेमंत खत्री, ये सेवानिवृत्त, ये आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में स्थित जो रक्षा ship builders Hindustan shipyard limited है उसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक यानी कि बन गए हैं उसके चेयरपर्सन और मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है। उसके बाद ये जॉइंट सेक्रेटरी उषा पाढ़े जो हैं, इनको बनाया गया है director general civil aviation security bureau का, ठीक है। उषा पाढ़े बन गई हैं director general civil aviation security bureau. Vinod Kumar Yadav जो चेयरपर्सन है रेलवे बोर्ड के, इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। अब ये जो है रेलवे बोर्ड के सीईओ भी हैं और चेयरपर्सन भी हैं। मारुति सुजुकी के एमडी और सीईओ जो हैं Kenichi Ayukawa, society of Indian automobiles manufacturer SIAM के अध्यक्ष बन गए हैं। उसके बाद विंकेश गुलाटी 2020 से 2022 तक के लिए federation of automobile dealers association FADA के पैंतीसवें अध्यक्ष बने हैं, ठीक है। अनिल जैन ये अखिल भारतीय टेनिस संघ के नए अध्यक्ष बने हैं। अनिल धूपर ये अखिल भारतीय टेनिस महासंघ के महासचिव बने हैं। परेश रावल जो है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरपर्सन बने हैं। ये पद जो है इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछा जा सकता है। उसके बाद प्रीति सुडान, ये पूर्व स्वास्थ्य सचिव थी। अब इनको क्या है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो एक इंडिपेंडेंट पैनल बनाया गया है एपिडर्मोलॉजिकल प्रिपेयर्डनेस और रिस्पांस के लिए, तो 11 पैनलिस्ट जो हैं इसमें इसमें प्रीति सुडान को भी शामिल कर लिया गया है, ये आप याद रखिएगा। तो पूछ सकते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने जो अभी 11 लोगों का पैनल बनाया है एपिडर्मोलॉजिकल प्रिपेयर्डनेस रिस्पांस के लिए, उसमें किस भारतीय मूल की महिला को शामिल किया है, तो उनका नाम है प्रीति सुडान। उसके बाद है बॉलीवुड अभिनेता आयुष्मान खुराना, जो यूनिसेफ है, इन्होंने अपना जो अभियान उनका चलता है फॉर एवरी चाइल्ड, इसके लिए सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया है, ठीक है। फॉर एवरी चाइल्ड कैंपेन के लिए सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया है राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता आयुष्मान खुराना को। यूनिसेफ के इस समय डायरेक्टर जनरल कौन है? हेनरिटा एच फोर, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है आपको पता है, संयुक्त राज्य अमेरिका न्यूयॉर्क में है। उसके बाद सुभाष कामत, इनका जो अपॉइंटमेंट हुआ है, ये चेयरपर्सन बनाए गए हैं advertising standard council of India ASCI के। जेन फ्रेजर जो है सिटी ग्रुप की मुख्य कार्यकारी अधिकारी बन गई हैं। ज़्यादातर बैंक के अपॉइंटमेंट आते नहीं हैं, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। उसके बाद आईएएस अधिकारी राजेश खुल्लर, इन्हें वाशिंगटन डीसी स्थित विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया है। ये जो है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं और ये इंडिया समेत इन कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, वर्ल्ड बैंक में। इंडिया को, बांग्लादेश को, भूटान को, श्रीलंका को ये वर्ल्ड बैंक में रिप्रेजेंट करेंगे। तो इनका अपॉइंटमेंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं।
आगे जनता दल यूनाइटेड के हरिवंश नारायण सिंह, ये जो है री इलेक्ट हो चुके हैं डिप्टी चेयरपर्सन राज्यसभा के, ठीक है, इनका री इलेक्शन हुआ है। उसके बाद Takeo Konishi Asian Development Bank ने जो है इन्हें भारत का कंट्री डायरेक्टर बनाया गया, ठीक है, टेकियो कोनिशी। नरेंद्र सिंह तोमर ये यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर बन गए हैं। ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि जो बिल आ रहा था, किसान बिल जो आ रहा है जिस पर काफ़ी बवाल चल रहा है, तो इन्होंने कहा था कि किसानों के साथ गलत नहीं होने देंगे, हम उनके साथ हैं। उन्होंने इस्तीफा दे दिया, स्टेप डाउन कर दिया अपनी पोस्ट से। तो यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर का अतिरिक्त चार्ज दिया गया नरेंद्र सिंह तोमर को। मतलब कंफ्यूज नहीं होइएगा, यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर जो है नरेंद्र सिंह तोमर हैं पहले से, पहले से ही हैं, इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। हरसिमरत कौर बादल ने जो पद छोड़ दिया है, उन्होंने कौन सा पद छोड़ा है? खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय जो है हरसिमरत कौर बादल के पास था, उन्होंने छोड़ दिया, इस्तीफा दे दिया। तो अब जो है ये यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का प्रभार भी संभालेंगे। ये है कुल मिलाकर बात, मैं खुद कंफ्यूज हो रहा था, माफ़ कीजिएगा। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय जो है अब यूनियन मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर के अधीन है। इनको कुल मिलाकर दो अंतराल, दो मंत्रालय मिल गए हैं कुल मिलाकर, ठीक है। उसके बाद पूर्व रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रॉ के जो हेड हैं अनिल धस्माना, इनको एन टी आर ओ का चीफ बनाया गया है, राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन का प्रमुख इन्हें बनाया गया है, ठीक है। सतीश झा को इन्होंने रिप्लेस किया है। उसके बाद सीमांचला दास, सीमांचला दास विमेन नहीं है, ये मेल पर्सन है, ध्यान रखिएगा। वॉशिंगटन में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी निदेशक के सलाहकार ये बने हैं, ठीक है। आई I am F के कह सकते हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के एडवाइजर ये बने हैं। तो कभी भी ऐसी बॉडीज़ में अगर कोई भी पद किसी भारतीय को मिलता है, भारतीय आई ए एस ऑफिसर को या फिर किसी भारतीय मूल के व्यक्ति को, तो उसके पूछे जाने की संभावना होती है। I am F का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन में। और I am F की हेड कौन है? इनका नाम पूछा गया था 2019 यूपीपीसीएस में, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। रजत सूद, ये जो है भारत सरकार के ऊर्जा मंत्रालय के अधीन जो ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड कंपनी काम करती है, ये पीएसयू, इसके बन गए हैं प्रबंध निदेशक यानी कि managing director. Awards and honours देख लेंगे। अवार्ड्स एंड ऑनर्स में सबसे पहले नेशनल एनर्जी लीडर और एक्सीलेंस एनर्जी एफिशिएंट यूनिट का पुरस्कार जो है ये मिला है, दो एंटिटीज़ को मिला है, यानी कि नेशनल एनर्जी लीडर किसे बनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट हमारे यहाँ पर राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद, ठीक है, ये बना है नेशनल एनर्जी लीडर इस पुरस्कार में। और एक्सीलेंट एनर्जी एफिशिएंट यूनिट कौन बनाया है? ये राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड विशाखापट्टनम का जो स्टील प्लांट है वो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। और ये पुरस्कार देता कौन है? ये पुरस्कार दिया जाता है गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर के द्वारा, जो कि भारतीय उद्योग परिसंघ के अंतर्गत काम करता है। कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज के द्वारा दिए जाने वाला कुल मिला के पुरस्कार है। दो कैटेगरीज, दो अवार्डीज, ध्यान रखिएगा। ये अंतर्राष्ट्रीय राजीव गांधी हवाई अड्डा नेशनल एनर्जी लीडर के तौर पर और एक्सीलेंट एनर्जी एफिशिएंट यूनिट का पुरस्कार ये राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का जो स्टील प्लांट है विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में उसे।
ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन का जो ये बिजनेस सिमुलेशन गेम प्रतियोगिता हुई थी, उसमें ऊर्जा मंत्रालय के अंतर्गत काम करने वाला जो पीएसयू है एनटीपीसी लिमिटेड, इनकी टीम ने ये कुल मिलाकर के ये कंपटीशन जीत लिया था, ठीक है। एनटीपीसी वेल्लूर तमिलनाडु जो है इसने चैंपियनशिप जीती थी। कुल मिलाकर के 112 ऑर्गेनाइजेशंस की team all over the country इसमें आई थी। ये चाणक्य कुल मिलाकर बिजनेस सिमुलेशन गेम हुआ था, तो उसमें जो है ये जीता गया है एनटीपीसी लिमिटेड की टीम के द्वारा, ठीक है। उसके बाद प्रतिष्ठित इंदिरा गांधी पुरस्कार, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। ऑफिशियली ये पुरस्कार डेविड एटनबरो को मिला इस साल, इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा दिया जाता है। शांति निरस्त्रीकरण यानी डिसआर्मामेंट, पीस और डेवलपमेंट के लिए पुरस्कार दिया जाता है। इस साल का मिला है डेविड एटनबरो को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार। उसके बाद लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये मिला है यूरो मनी अवार्ड्स ऑफ एक्सीलेंस की जो सेरेमनी हुई थी उसमें एचडीएफसी बैंक के प्रबंध निदेशक आदित्य पुरी को, ठीक है। Life time achievement award Euro Money awards of excellence का आदित्य पुरी को मिला है, एचडीएफसी बैंक के प्रबंध निदेशक हैं। उसके बाद फाइव स्टार कोविड नाइन्टीन रेटिंग पाने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट, ये रोम इटली में फिमिस्नो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जिसको लियोनार्डो डाविंची इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहा जाता है, ठीक है। इसे पुरस्कार मिला है। एशिया गेम चेंजर अवार्ड जो है हर साल मिलता है, ये एशिया सोसाइटी करके एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका में, वो एशिया के व्यक्तियों को सम्मानित करता है। फीड इंडिया कैंपेन जो चलाया था कोविड नाइन्टीन के दौरान शेफ विकास खन्ना ने, उसके लिए इन्हें मिला है एशिया गेम चेंजर अवार्ड। पिछले साल मैन बुकर जिन्होंने जीता था, Dayton literary peace prize life time achievement award इन्होंने जीत लिया है मार्गरेट एटवुड ने, ठीक है, मार्गरेट एटवुड। उसके बाद चिकित्सा शिक्षा के लिए आईजी नोबेल पुरस्कार, आईजी नोबेल पुरस्कार एक मैगजीन कुल मिलाकर देती है, ये इसको पैरोडी ने नोबेल पुरस्कार बोला जाता है। ये ऐसे राजनयिक या फिर ऐसे चेंजर को मिलता है जो मतलब जो पहले तो हंसाते हैं लेकिन फिर दूसरों को मजबूर करते हैं सोचने पर। ये आप थोड़ा सा इसमें समझिए कि जो पहले किसी को हंसाते हैं लेकिन फिर सोचने पर मजबूर करते हैं, ऐसे लीडर को मिलता है आईजी नोबेल पुरस्कार, ठीक है, जिसको इग्नोबल भी आप बोल सकते हैं। इग्नोबल पुरस्कार नरेंद्र मोदी को मिला है, ये दूसरे भारतीय प्राइम मिनिस्टर हैं अटल बिहारी वाजपेयी के बाद जिन्हें इग्नोबल पुरस्कार मिला है, ठीक है। इग्नोबल पुरस्कार एक नॉर्मल सी मैगजीन है, वो ये पुरस्कार अनाउंस करती है हर साल। एमी अवार्ड्स जो है अनाउंस किए गए थे, ठीक है। एमी अवार्ड्स में आप जो ये वाली कैटेगरीज हैं इनको बस देख लीजिएगा। ड्रामा सीरीज में सक्सेशन को मिला है, ठीक है, supporting actor in a drama series Julia Garner को, और supporting actor in drama series Billy Crudup को द मॉर्निंग शो के लिए। Outstanding writing for a drama series Succession, outstanding direction for a drama series Succession, बस इतना ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बुक्स एंड ऑथर पे आ जाते हैं। The big thoughts of little love, ये किसने लिखी है? ये है करण जौहर की किताब है, the big thoughts of little love.
पोप फ्रांसिस ने किताब निकाली है अपनी लेट अस ड्रीम, ठीक है, let us dream. The little book of green nudges, ये कोई पुस्तक किसी लेखक की नहीं है, ये पुस्तक संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम United Nations Environment Programme UNEP ने जारी किया है। कुल मिलाकर के छात्रों में पर्यावरण के अनुकूल आदतों को शामिल करने, हरित जीवन शैली अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए the little book of green nudges जारी की है, ठीक है। माई लाइफ इन डिज़ाइन, ये गौरी खान ने लिखी है, मतलब ये पत्नी है शाहरुख खान की और इन्होंने लिखी है अपनी किताब माई लाइफ इन डिज़ाइन। उसके बाद आज़ादी, फ्रीडम फासिज्म फिक्शन, अरुंधति रॉय की किताब आई है यहाँ पर। तो लेटेस्ट पे जो माहौल बना है भारत पे, जो राइट्स वगैरह हुए थे सी ए एन आर सी को लेकर के, उस पर आधारित है ये आज़ादी, फ्रीडम फिक्शन फासिज्म। उसके बाद अ प्रॉमिस्ड लैंड, ये बराक ओबामा की दो संस्करण में आने, आने वाली किताब का पहला संस्करण है अ प्रॉमिस्ड लैंड। तो काफ़ी ऑटोबायोग्राफी की तरह है उनकी, बराक ओबामा की अ प्रॉमिस्ड लैंड। उसके बाद किचन्स ऑफ ग्रेटिट्यूड, ये विकास खन्ना ने लिखी है, शेफ विकास खन्ना, उन्हीं के बारे में हम बात कर रहे थे जिनको 2020 का एशिया गेम चेंजर अवार्ड भी मिला है। उनकी किताब है kitchens of gratitude. Voice of dissent, ये किताब लिखी है हिस्टोरियन रोमिला थापर ने, जिनकी एनसीईआरटी किताब आती है पुरानी वाली, वॉइस ऑफ डिसेंट लिखी है रोमिला थापर ने, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेज और थीम्स देख लेते हैं। नारियल दिवस 2 september को होता है और इस बार की थीम थी invest in coconut to save the world. अच्छा, एक चीज़ बता दें आपको कि डेज होते बहुत सारे हैं, लेकिन आजकल यूपीपीसीएस पूछ जरूर रहा है एक डे। तो अब एक क्वेश्चन करने के लिए थोड़ा अगर आप मेहनत करना चाहते हैं तो हमारा एक बार सुन लिया करिए। और नॉर्मल सी चीज़ पूछते हैं, कभी थीम पूछते हैं, कभी डे दे करके डेट पूछ लेते हैं, बस इतना ही होता है। तो कोकोनट डे जो होता है 2 september को, चैरिटी दिवस होता है 5 september को, शिक्षा दिव-, शिक्षक दिवस जो भारत का होता है वो 5 september को होता है, ठीक है। चैरिटी डे जो है ये मदर टेरेसा के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। आ, नीले आसमान के लिए स्वच्छ वायु का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, international day of clean air for blue skies, ये 7 september को होता है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये 8 september को होता है और इस बार इसकी थीम थी literacy teaching and learning in the Covid crisis and beyond. शिक्षा को हमलों से बचाने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है 9 september को। उसके बाद विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस होता है 10 september को और इस बार इसकी थीम थी working together to prevent suicide. South South cooperation दिवस ये कब होता है? 12 september को, ठीक है। उसके बाद विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस 12 september को होता है। हिंदी दिवस, ये विश्व हिंदी दिवस नहीं है, ये भारत वाला हिंदी दिवस है, 14 september को होता है, ठीक है। विश्व हिंदी दिवस जनवरी में होता है। आ, लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है 15 september को।
उसके बाद राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस सर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया की जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है, अभियंता दिवस या फिर नेशनल इंजीनियर्स डे। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस, इस बार इसकी थीम जरूर देख लीजिएगा, 35 years of ozone layer protection, ठीक है, ओजोन फॉर लाइफ, 16 सितंबर को होता है। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस ये 17 सितंबर को होता है। Health worker safety a priority for patient safety, ये इस बार इसकी थीम थी। उसके बाद विश्व बांस दिवस ये होता है 18 सितंबर को, बैम्बू नाउ इसकी थीम थी। अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस ये होता है 18 सितंबर को। उसके बाद विश्व जल निगरानी दिवस ये 18 सितंबर को, सॉल्व वाटर इसकी थीम थी, सॉल्व वाटर। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस होता है 21 सितंबर को, शेपिंग पीस टुगेदर इस बार इसकी थीम थी। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस ये होता है उन्नीस सितंबर को और इस बार इसकी थीम थी achieving a trash free coast line. उसके बाद विश्व अल्जाइमर दिवस ये ग्यारह इक्कीस सितंबर को हुआ था, ठीक है, विश्व अल्जाइमर दिवस, let's talk about dementia इसकी थीम थी। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय रेड पैंडा दिवस, पैंडा आपको पता है कि हमारे एक राज्य सिक्किम का राष्ट्रीय राजकीय पशु है, तो रेड पैंडा दिवस ये होता है 19 सितंबर को, ठीक है। उसके बाद मतलब कुल मिलाकर के सितंबर को होता है तीसरे शनिवार को, सितंबर के तीसरे शनिवार जो भी दिवस पड़ता है उस दिन होता है ये, इसको याद रखिएगा। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, साइन लैंग्वेजेस डे 23 सितंबर को, गैंडा दिवस 22 सितंबर को, ठीक है। विश्व समुद्री दिवस 24 सितंबर को, sustainable shipping for a sustainable planet इस बार इसकी थीम थी। उसके बाद वर्ल्ड फार्मासिस्ट दिवस 25 सितंबर को, ट्रांसफॉर्मिंग ग्लोबल हेल्थ इसकी थीम थी। उसके बाद अंत्योदय दिवस 25 सितंबर को होता है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्म दिवस पर। उसके बाद विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस ये 26 सितंबर को होता है, इस बार इसकी थीम थी environmental health a public health intervention in disease pandemic prevention. परमाणु हथियारों के कुल या समूल उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये 26 सितंबर को होता है। अब हम आ जाते हैं यहाँ पर कुछ डिफेंस न्यूज़ पर। डिफेंस न्यूज़ में वही है कि कौकास जो होने वाला था अस्त्राखन प्रोविंस सादर्न रशिया में, इसमें सारे एससीओ मेंबर्स और मध्य एशियाई देश पार्टिसिपेट करने वाले थे अलॉन्ग विद इंडिया, लेकिन चाइना के साथ जो हमारी टेंशन चल रही है तो भारत ने इस पर विड्रॉ करने का फैसला ले लिया था कि भारत इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। उसके बाद इंद्र का नेवी एक्सरसाइज ये बे ऑफ बंगाल में हुआ था। इंद्र हम किसके साथ करते हैं एक्सरसाइज? हम लोग रूसी नौसेना के साथ करते हैं ये। वायुसेना के बेड़े में औपचारिक रूप से पांच राफेल शामिल कर दिए गए हैं। राफेल जो है आया था 27 जुलाई को, अंबाला में आया था। 17 स्क्वाड्रन गोल्डन एरोज में आया था ये, मतलब ये जो है शामिल कर दिया है 17 स्क्वाड्रन गोल्डन एरोज में, जो कि अंबाला में हमारा है स्क्वाड्रन, इसमें पांच राफेल शामिल कर दिए गए हैं।
ये अनाउंस कर दिया गया है कि एरो इंडिया 2021 का तेरहवां संस्करण जो है येलंका में होगा। हाँ, कर्नाटक में जो वायु स्टेशन है येलंका, वहाँ पर होगा। तीन से सात फरवरी 2021 को होगा ये, ठीक है। भारतीय नौसेना ने रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी के साथ पैसेज एक्सरसाइज की थी, ठीक है। ये कहाँ पर की थी? In the eastern Indian Ocean region. उसके बाद अभ्यास एक high speed expandable aerial target HEAT का सफल परीक्षण किया गया था ओडिशा के जो ये आपका इंटरिम टेस्ट रेंज है बालासोर में वहाँ पर। उसके बाद राफेल उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनेंगे शिवांगी सिंह, ये जो है चर्चा में आया था। उसके बाद कुछ ऑबिचरीज हैं, जैसे भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी नहीं रहे थे चौरासी वर्ष की आयु में, और तेरहवें राष्ट्र राष्ट्रपति हमारे रहे थे, ये याद रख सकते हैं। ऑस्कर विजेता चेक फिल्म निर्देशक जिरी मेंजिल नहीं रहे, केशवानंद भारती नहीं रहे, जिनके मतलब जिनके नाम पर आधारित हम जो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इंडियन पॉलिटी में, केशवानंद भारती केस, वो नहीं रहे केशवानंद भारती। उसके बाद प्रोफेसर गोविंद स्वरूप, भारत के रेडियो खगोल विज्ञान के जनक, ये नहीं रहे। उसके बाद स्वामी अग्निवेश सामाजिक कार्यकर्ता और आर्य समाज नेता, ये नहीं रहे, ठीक है। उसके बाद डॉक्पिला वात्सायन, डॉक सॉरी डॉक्टर कपिला वात्सायन, ये भारतीय शास्त्रीय नृत्य कला, वास्तुकला, कला इतिहास की प्रख्यात विद्वान थी। आंग रीता शेरपा नेपाल के महान पर्वतारोही थे और बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के पर्वतारोहण करने का इनके पास रिकॉर्ड नाम है, ठीक है। बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड था इनके नाम। आशालता वाबगांवकर मराठी और हिंदी फिल्मों की मशहूर अभिनेत्री ये नहीं रही। उसके बाद भूपेश पांड्या ये बॉलीवुड अभिनेता नहीं रहे। उसके बाद सुरेश आंगड़ी ये union minister of state for railways ये पूर्व थे, नहीं रहे। डीन जोन्स ये महान कमेंटेटर क्रिकेटर ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया की तरफ से नहीं रहे। एस पी बाला सुब्रमण्यम ये जो है इनके नाम ऐसा रिकॉर्ड है कि 40 भाषाओं में 16,000 से अधिक गीत गा चुके थे, ठीक है। राष्ट्रीय पुरस्कार इन्हें मिल चुका था, पद्म श्री मिल चुका था इनको। बहुत फेमस है, सलमान खान के ज़्यादातर गाने इनके गाए हुए हैं शुरुआत में। उसके बाद स्कीम्स देख लेते हैं, स्कीम्स में भी बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। सशस्त्र बल मुख्यालय सिविल सेवा कैडर के प्रभावी उपयोग की समीक्षा के लिए लेफ्टिनेंट जनरल शेकाटकर की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय समिति गठन किया गया कुल मिलाकर के, ठीक है। तो शेकाटकर कमेटी इसको बोलेंगे हम लोग, और डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से सृजित की गई है। Review the effective utilisation of A F H Q C S cadre, तो ये है कुल मिलाकर के।
उसके बाद है कि बैंक उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए, राहत देने का आकलन करने के लिए भारत सरकार ने एक समिति बनाई है, स्टेट बैंक ऑफ, भारतीय स्टेट बैंक यानी state bank state bank of India समिति को सचिवीय सहायता प्रदान करेगा। तो अधिस्थगन यानी कि मोरेटोरियम पर ब्याज पर छूट और ब्याज माफी से संबंधित जो बैंक उधारकर्ताओं को राहत सामग्री देनी है उसका मूल्यांकन करने के लिए समिति बनाई गई है। इसका हेड कोई नहीं है, ठीक है। एसबीआई जो है सचिवीय सहायता प्रदान करेगा, ठीक है, सेक्रेटेरियल सपोर्ट, बस इतना ही आपको याद रखना है इसमें, और ज़्यादा स्कीम नहीं। स्पोर्ट्स में देख लेते हैं। स्पोर्ट्स अब चूँकि कोविड नाइन्टीन अब जार मतलब गया तो नहीं है, वो तो अपनी पेस से ही चल रहा है, लेकिन स्पोर्ट्स होना शुरू हो गया है। तो भारत और रूस ने जो पहला एफ I D E का ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड था उसको संयुक्त रूप से जीत लिया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आपसे पूछेंगे कि जॉइंट विनर जो है मतलब भारत के साथ कौन बना है, तो उसका आंसर हो जाएगा रशिया। और चूंकि ये ऑनलाइन हुआ था तो इसका कोई वेन्यू आपको याद नहीं रखना है। उसके बाद F one Belgium grand prix 2020 ये किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने। उसके बाद world open online chess tournament ये भारतीय ग्रैंड मास्टर पी इनियन ने जो है जीता था ये, ठीक है, भारतीय ग्रैंड मास्टर पी इनियन ने। और F one Italian grand prix ये किसने जीती है? ये जीती है पियरी गैसली ने, ठीक है, Pierre Gasly. Poonam Khatri wushu world champion का चैंपियनशिप का खिताब इन्होंने जीत लिया है। एक्चुअली हुआ क्या था कि ये जीत नहीं पाई थी, लेकिन इनको जिन्होंने हराया था, ईरान की जो मारियम थी, उन्हें डोप टेस्ट में बाहर कर दिया है और उनके मेडल को छीन लिया गया है। तो अब मेडल जो है पूनम खत्री के खाते में चला गया है, क्योंकि डोप टेस्ट में अगर कोई फेल होता है तो उसके पुराने मेडल भी उससे छीन लिए जाते हैं और जो हारने वाला प्रतिद्वंदी होता है वो विनर घोषित ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो पूनम खत्री जो है ये विनर घोषित हो चुकी हैं बिना जीते वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप में। नाओमी ओसाका जापान की जो टेनिस प्लेयर हैं, इन्होंने यूएस ओपन जीत लिया है। यूएस ओपन जो है इसमें मेन सिंगल और विमेन सिंगल का जरूर हम ध्यान रखते हैं और वही mcq में भी हम देखेंगे इसकी डिटेलिंग। तो नाओमी ओसाका ने जो है विक्टोरिया एजरेंका को हरा दिया था, जो बेलारूस की हैं, और उनको हरा करके यूएस ओपन जीत लिया है। डोमिनिक थीम ने यूएस ओपन जीता है, किसको हराया था? अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हराया था। तो हारने वाले का भी नाम ध्यान रखा जाता है। अलेक्जेंडर ज्वेरेव रनर अप रहे और डोमिनिक थीम जो थे इन्होंने यूएस ओपन मेन सिंगल वाला जीत लिया। मिक्स डबल्स और विमेंस डबल और बाकी सारे नहीं पूछे जाते हैं। मेन सिंगल, विमेन सिंगल, इन्हीं के प्रतिद्वंदी जीतने वाले आपको एग्जाम पर्पस के लिए तैयार करने पड़ते हैं इनके नाम। एफ वन का टस्कन ग्रैंड प्री किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने। थॉमस और ऊबर कप फाइनल 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है, ठीक है, डेनमार्क में होने वाला था लेकिन कोविड की वजह से हो नहीं पाएगा। इटालियन ओपन खिताब 2020 किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने, अर्जेंटीना के डिगो श्वार्ट्जमैन को हरा करके, ठीक है, किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने।
तो मेन सिंगल वाला देख लेते हैं। मेन सिंगल विनर है नोवाक जोकोविच और विमेन सिंगल है सिमोना हेलेप। बस इतना ही आपको याद रखना है। मेंस डबल्स और विमेंस डबल्स आप इग्नोर कर सकते हैं। पूर्व क्रिकेटर ऐश बार्टी ने गोल्फ क्लब चैंपियनशिप जीत ली है, ठीक है। उसके बाद कर्नल डॉक्टर गिरिजा मुंगाली को सात सदस्यीय जो एशिया फुटबॉल परिसंघ की टास्क फोर्स बनाई गई है उसका सदस्य नियुक्त किया गया है। ये टास्क फोर्स जो क्या करेगी, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में फुटबॉल क्लबों को विनियमित करेगी। फेडेक्स कप 2020 ये जो है East Lake golf club Boston में हुआ था, यूएस में, ठीक है। इस प्रतियोगिता में डस्टिन जॉनसन ने इसको जीत लिया इस प्रतियोगिता को। तो बस इतना ही आपको याद रखना है। कहाँ पर हुई फेडेक्स, ये बोस्टन में हुई थी और इसको जीता किसने है, डस्टिन जॉनसन ने। बस इतना ही आपको याद रखना है। उसके बाद कुछ समिट हुई है, जैसे पहला साइकिलिंग शिखर सम्मेलन ये दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर में 2021 में होगा, ये मंजूरी दे दी है, ठीक है। ये भारत का पहला ये साइकिलिंग समिट होगी 2021 में। उसके बाद राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान सम्मेलन 2020 ये नई दिल्ली में अर्जुन मुंडा ने इसको संबोधित किया था। उसके बाद जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीट हुई थी वर्चुअल मोड में, जिसमें सऊदी अरब ने अध्यक्षता की थी और वर्चुअल मोड में बस यही डिस्कशन हुआ था कोविड नाइन्टीन से कैसे डील करेंगे, standardisation of testing procedures and universal acceptability of test results, standardisation of quarantine procedures और standardisation of movement and transit protocols, बस ये है इसमें। उसके बाद है कि ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की बैठक हुई थी और सारी बैठकें ऑनलाइन हुई हैं, तभी ये बीच वाला वेन्यू वाला ये कॉलम खाली रहेगा। तो हमारे ministry of culture and tourism के जो हैं श्री प्रहलाद सिंह पटेल, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था इसमें। एशिया और प्रशांत का पैंतीसवां एफ ए ओ क्षेत्रीय सम्मेलन 2020 जो है ये हुआ था, ये भी जो वर्चुअल माध्यम से हुआ था, ठीक है। और इसमें तय हुआ था कि बांग्लादेश जो है 2022 में होने वाले एशिया और प्रशांत के छत्तीसवें रीजनल सम्मेलन को होस्ट करेगा, ये इसमें कहा गया था। आगे बढ़ते हैं। जी ट्वेंटी विदेश मंत्री शिक्षा मंत्रियों की बैठक हुई थी और इसमें ऑब्वियसली रमेश पोखरियाल निशंक शामिल हुए थे। हमारे एच आर डी के जो मिनिस्टर मतलब एच आर डी के जो हेड हैं वो इसमें हुए थे शामिल और सऊदी अरब ने इसकी अध्यक्षता की थी। पहली वर्ल्ड सोलर टेक्नोलॉजी समिट ये जो है ये कहाँ पर हुई थी, वर्चुअल मोड में हुई थी, ठीक है। और इस समिट का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था कुल मिलाकर के। इस समिट में नोबेल पुरस्कार विजेता डॉक्टर माइकल स्टैनली विटिंगम ने भी मुख्य भाषण दिया था। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन फेडरेशन ऑफ इंडियन कॉमर्स और चैम्बर्स एंड इंडस्ट्रीज फिक्की के साथ मिलकर के किया गया था। इसमें सब वर्चुअली शामिल हुए थे कुल मिलाकर इसमें। उसके बाद पहली भारत फ्रांस ऑस्ट्रेलियाई त्रिपक्षीय वार्ता का आयोजन ये भी वर्चुअल मोड में हुआ था, बस इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इक्कीसवीं सदी में स्कूली शिक्षा पर दो दिवसीय ई समिट हुई थी शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, वही जो पहले एच आर डी मिनिस्ट्री कहलाती थी। तो बस ये है कुल मिलाकर के। और सत्ताईसवां क्षेत्रीय रीजनल फोरम ये भी वर्चुअल माध्यम से हुआ था। वियतनाम ने अध्यक्षता की थी इसकी। भारत की तरफ से विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने भारतीय डेलीगेशन को लीड किया था।
जी ट्वेंटी देशों की पर्यावरण स्तरीय मंत्री स्तरीय बैठक, मतलब पर्यावरण की मंत्री स्तरीय बैठक, और पर्यावरण और वन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर इसमें भारत की तरफ से शामिल हुए थे। और इसमें क्या है कि global initiative to reduce land degradation and coral reef programme G twenty ministers ने, जी ट्वेंटी के इन्वायरमेंट मिनिस्टर्स ने इसको शुरू किया, ठीक है। उसके बाद आई बी एस ए इब्सा का मतलब क्या होता है कि इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो ये, अ, इनके तीनों विदेश मंत्रियों की वर्चुअल बैठक हुई थी इसमें, इब्सा के फॉरेन मिनिस्टर्स की। और चौथा वैश्विक आयुर्वेद शिखर सम्मेलन, ये भी वर्चुअल माध्यम से हुआ था और इस बार इसकी थीम थी emerging opportunities for Ayurveda during pandemic. इसकी शुरुआत की थी हमारे उपराष्ट्रपति जी ने, एम वेंकैया नायडू जी ने। उसके बाद ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की दसवीं बैठक हुई थी, इसमें ब्रिक्स नेशंस के सुरक्षा सलाहकार शामिल हुए थे और हमारी तरफ से श्री अजीत डोभाल इसमें शामिल हुए थे, क्योंकि वो इस समय, अ, सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं भारत के। वैभव समिट का उद्घाटन हुआ था। वैभव का मतलब है यहाँ पर वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट, दो अक्टूबर को हुई थी वर्चुअल माध्यम से। रेस 2020 ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, नीति आयोग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ये आधारित समिट था। Responsible AI for social environment 2020 इसकी थीम थी। तो वेन्यू तो है नहीं इसमें, क्योंकि सारी समिट्स वर्चुअल माध्यम से, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हो रहे हैं, तो कम से कम इसकी थीम जरूर एक बार देखते हुए जाइएगा। वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन, अ, ये जो है बारह दिसंबर को होगा, ठीक है, बारह दिसंबर को बता रहे हैं, वर्चुअल माध्यम से होगा। और स्कॉटलैंड में जो नवंबर 2021 में जो सम्मेलन हो रहा है ग्लासगो में, जो पूछा गया था बीईओ पेपर में, इसके बारे में वेन्यू, ये सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स होगा, उससे पहले ये एक हो जाएगा वर्चुअल माध्यम से, ये बताया गया है यहाँ पर, ठीक है। बस और इसमें ज़्यादा अच्छा, हाँ, रिपोर्ट्स इंडेक्स हैं काफ़ी ज़रूरी, आ, दो तीन महीने पहले के रिपोर्ट्स इंडेक्स ज़रूर पूछे जा सकते हैं। वैश्विक नवाचार सूचकांक आ गया है, तेरहवां संस्करण है ये, कौन जारी करता है? World intellectual property organisation, Cornell university INSEAD business school जो है जॉइंटली इसको जारी करते हैं। इसमें तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, कितना भी टफ क्वेश्चन हो जाए इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। पहली रैंक किसे मिली है इसमें पूछा जाता है, तो पहली रैंक मिली है इसमें स्विट्जरलैंड को, ठीक। उसके बाद है इसमें कि भारत की रैंक कितनी है, तो भारत की रैंक है इसमें अड़तालीसवीं। उसके बाद पूछ सकते हैं टॉप फाइव, तो टॉप फाइव की भी यहाँ पर लिस्टिंग दे दी है। पहले पर स्विट्ज़रलैंड, दूसरे पर स्वीडन, तीसरे पर यूएसए, चौथे पर यूके यूनाइटेड किंगडम और पांचवें पर नीदरलैंड, ये सारे दिए हुए हैं, ठीक है। और इस बार इसकी थीम थी, इसकी, इस रिपोर्ट की, इस इंडेक्स की थीम थी who will finance innovation. The state of young child in India report जारी की गई थी, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने इसको जारी किया। इसमें टॉप परफॉर्मिंग स्टेट जो है रहे हैं, केरल रहा है इसमें टॉप परफॉर्मिंग स्टेट, ठीक है। सबसे ख़राब प्रदर्शन करने वाले राज्यों में शीर्ष पर है बिहार। ये दोनों रेटिंग्स जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है।
और आप इसको मेंस के आंसर में भी मेंशन कर सकते हैं अगर आपका मेंस का पेपर है बाद में। The state of young child in India, इसमें कुछ हाईलाइट्स बताई गई थी, इसको भी देख लेते हैं। जैसे uh, जो है इसको किसने बनाया है, इसको किसने हेल्प किया है इसको सृजित करने में, ये मोबाइल क्रश करके एक संगठन है, उसने इसको सृजित किया है। इसमें बताया गया है कि भारत में 21 प्रतिशत में से मतलब छः साल से कम उम्र के एक सौ उनसठ मिलियन बच्चे कुपोषित हैं, छत्तीस प्रतिशत बच्चे ऐसे हैं जो कम वजन का शिकार हैं, अड़तीस परसेंट पूर्ण टीकाकरण प्राप्त नहीं कर पाते हैं भारत में छः साल से कम उम्र के बच्चे, ये सब इसमें बताया गया है। ये भी बताया कि भारत में 2018 से 2020 के दौरान प्रति बच्चे पर सत्रह सौ तेईस रुपये खर्च किए जाते हैं पर बच्चे पर, ठीक है, जो कि पूर्ण पूरी आबादी को कवर करने के लिए अपर्याप्त हैं। बाकी रेटिंग जरूर ध्यान रखिएगा कि टॉप परफॉर्मिंग स्टेट इसमें कौन सा रहा है, केरल, और वर्स्ट स्टेट कौन सा रहा है, बिहार। कनाडा का फ्रेजर इंस्टीट्यूट जो है जारी करता है global economic freedom index annual report, और इसमें होता है इंडेक्स भी। तो फ्रेजर इंस्टीट्यूट का ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में टॉप पर कौन है, हांगकांग है। फिर आपका भारत की रैंक इसमें क्या है, एक सौ पाँचवीं है, जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। और टॉप फाइव पर कौन कौन से हैं, टॉप पर हांगकांग, फिर सिंगापुर, फिर न्यूजीलैंड, फिर स्विट्ज़रलैंड, फिर यूएसए, ठीक है। इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट जारी की गई है प्रोफेसर राजेश पिलानिया द्वारा मार्च जुलाई 2020 के दौरान 16,950 लोगों के साथ किए गए राष्ट्रव्यापी सर्वेक्षण पर आधारित है ये, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि हैप्पी हैप्पी स्टेट कौन सा है, ठीक है, सबसे सर्वाधिक खुशहाल राज्य मिजोरम है इस रिपोर्ट के हिसाब से, और बड़े राज्यों में सबसे खुशहाल राज्य है पंजाब, छोटे राज्यों में सबसे खुशहाल राज्य है मिजोरम, केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे खुशहाल यूटी है अंडमान निकोबार, ठीक है। कोविड की वजह से लोगों की खुशी में या खुशहाली में कमी आई है। Smart city index 2020, institute for management development, Singapore university for technology and design, ये मिल करके इसको जारी करता है। इसमें जो है हम टॉप रैंकिंग देखेंगे, टॉप इन्होंने सिंगापुर अपने ही देश को दिया है, फिर हेलेंस्की जो है, हेलेंस्की ये जो है टॉप सिटी है, और फिर ज्यूरिख है, फिर ऑकलैंड है, और फिर ओस्लो है। ये स्मार्ट सिटीज़ हैं पूरे विश्व के कुल मिला करके। हैदराबाद को इसमें पिचासीवां स्थान दिया गया है, ठीक। उसके बाद नई दिल्ली को छियासीवां स्थान, मुंबई को तिरानवेवां, बेंगलुरु को पचानवेवां स्थान इसमें दिया गया है, ठीक है। ये याद रखिएगा। मानव पूंजी सूचकांक यानी कि human capital index world bank ने जारी किया और इसमें सबसे अच्छा प्रदर्शन सिंगापुर का रहा है, ठीक है। फिर जो है हांगकांग और चीन संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर हैं और जापान यहाँ पर तीसरे स्थान पर है। भारत को काफ़ी ख़राब स्थान मिला है, एक सौ सोलहवां।
तो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में कम से कम इतनी चीज़ें ध्यान रखिएगा। 2020 की सबसे 100 प्रभावशाली लोगों की सूची टाइम मैगजीन ने जारी कर दी है। लगातार चार साल से पीएम मोदी जी इसमें शामिल हुए हैं भारत में पॉलिटिक्स वाले क्षेत्र में, ठीक है। तो मोदी जी को इन्होंने शामिल किया है। इसमें कुल मिलाकर कैटेगरीज थी pioneers, artist, leaders, titans, icons. तो इसमें भारतीयों को जहाँ जहाँ जगह मिली उसको देख लेते हैं। प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता, ठीक है, ये यूके में काम करने वाले प्रोफेसर हैं और एचआईवी का कह सकते हैं प्रैग्मेटिक इलाज ढूँढने के लिए इनको जो है मिला है ये सम्मान कि इनको पूरे विश्व के सौ प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया। और एक्टर के तौर पर आयुष्मान खुराना को शामिल किया गया। बिल्किस, इन्हें आइकन के तौर पर शामिल किया गया। बिल्किस एक महिला है जो शाहीन बाग में प्रोटेस्ट कर रही थी, ठीक है। नरेंद्र मोदी लगातार चार साल से जो है, चार पाँच साल से ओनली पॉलिटिशियन है भारत की तरफ से जो इस लिस्ट में शामिल होते हुए आ रहे हैं। अब वैश्विक जोखिम रिपोर्ट देख लेते हैं। वर्ल्ड रिस्क रिपोर्ट काफ़ी पूछे जाने की संभावना है। संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय का जो ये है कुल मिलाकर के पर्यावरण और मानव सुरक्षा संस्थान और फॉर्च्यून मैगजीन मिलकर इसको जारी करती है। टॉप पर इन्होंने रखा है वनुआतु को, ठीक है, बहुत छोटा सा आइलैंड सिटी। फिर उन्होंने रखा है टोंगा को, फिर रखा है नवासीवें स्थान पर भारत को। भारत का रैंक बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे आखिरी पर इन्होंने रखा है कतर को एक सौ इक्यासीवें स्थान पर। और ये रिपोर्ट जो है केवल संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय पर्यावरण और मानव सुरक्षा संस्थान के द्वारा जारी किया जाता है। फॉर्च्यून का इसमें कोई रोल नहीं है, फॉर्च्यून नीचे लिखा हुआ है एक्चुअली। फॉर्च्यून ने अभी सौ, सौ नहीं, चालीस प्रभावशाली लोगों की सूची जारी की है, जिसको ये लोग बोलते हैं फोर्टी अंडर फोर्टी। तो फॉर्च्यून की लिस्ट आती रहती है, कभी थर्टी अंडर थर्टी का भी जारी कर देते हैं, थर्टी अंडर थर्टी, कभी कभी फोर्टी अंडर फोर्टी भी जारी कर दिया जाता है। तो फोर्टी अंडर फोर्टी में जो लिस्ट बनी है फॉर्च्यून मैगजीन के द्वारा, इसमें टॉप, टॉप पर हैं एडम वाइट, एडलीना क्रोस्टनोवा, एडीन और एडीना हेफकेट्स, ठीक है। भारतीय लोग जो शामिल हैं इसको देख लेते हैं। जैसे भारत के बायजू के संस्थापक बायजू रविंद्रन, इनको स्थान दिया गया है फोर्टी अंडर फोर्टी में। ईशा और आकाश अंबानी को इसमें शामिल किया गया है। शाओमी के ग्लोबल वाइस प्रेसिडेंट और शाओमी इंडिया के एमडी जो है मनु कुमार जैन, इनको शामिल किया गया है। हेल्थ केयर की कैटेगरी में ये इसमें शामिल किया गया है भारत के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ अडार पूनावाला को भी। तो अडार पूनावाला शामिल हैं इस फोर्टी की लिस्ट में। ईशा और आकाश अंबानी है, शाओमी के इंडिया के एमडी मनु कुमार जैन है और बायजू रविंद्रन है, ठीक है। इतना बस ध्यान रखना काफ़ी होगा। अब mcq सेक्शन यहाँ पर देख लेते हैं। कुछ न्यूज़ ऐसी भी है जो section wise में नहीं बांधी जा सकती थी, उसको भी यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। शुरुआत करते हैं। आसियान इकोनॉमिक मिनिस्टर्स की एडवाइजरी मीट हुई थी, इसके बारे में बताना है। तो इकोनॉमिक मिनिस्टर्स की मीट में दस आसियान देशों के व्यापार मंत्री शामिल हुए, ठीक है। भारतीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो है इसमें शामिल हुए थे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। और बैठक में कोविड 19 महामारी के कारण उत्पन्न हुई आर्थिक चुनौतियों को कम करने संबंधित बातचीत हुई। तो सारे स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं इसके बारे में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। अगला सवाल है, चौदहवीं भारत सिंगापुर रक्षा नीति वार्ता के संबंध में बताइए, इसका आयोजन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ, ठीक है ये। उसके बाद है कि ज्वाइंटली इसको चेयर किया था defence secretary doctor Ajay Kumar ने और सिंगापुर के permanent secretary defence Shan Yank ने, तो शैन हैंक ने। तो ये भी सही है यहाँ पर। तो हमको बताना है कौन सा यहाँ पर सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी या फिर वन और टू दोनों, सी। अगला सवाल, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आर्थिक मामलों के विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने किस संस्था के साथ मिलकर के 26 अगस्त 2020 को सतत वित्तीय सहयोगात्मक परामर्श को शुरू किया? तो इसका आंसर हो जाएगा यूएनडीपी। यूएनडीपी के साथ हमने ये किया था, ऑप्शन नंबर बी। कौन सा कथन सही है? उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने आधिकारिक रूप से 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी, ठीक है। उसके बाद है कि वॉलमार्ट के एन डब्ल्यू अरकानसस चैंपियनशिप 2020 टाइटल को अमेरिकन गोल्फर ऑस्टिन आर्नेस्ट ने जीता, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा C, one and two both. हाल ही में ब्रिटेन में रहने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कौन है जिन्हें लंदन में उनके घर पर ब्लू प्लाक से सम्मानित किया जाएगा? तो ये है Noor Inayat Khan, option number A, Noor Inayat Khan. अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन रॉन्ग है? पहला है कि मध्य प्रदेश सरकार ने मेजर ध्यानचंद की जन्म तिथि पर, जन्म दिवस पर मेजर ध्यानचंद विजय पथ योजना शुरू की है। तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि ये शुरू की है यूपी ने, उत्तर प्रदेश ने इसको शुरू किया है। योजना का उद्देश्य है कि जो अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं यूपी के, उनके घर तक सड़क बनाना सम्मान के तौर पर। तो सेकंड वाला केवल सही है, फर्स्ट वाला रॉन्ग है, तो रॉन्ग वाला हो जाएगा ओनली वन। 27 अगस्त 2020 को राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद द्वारा नई दिल्ली में विश्व उर्दू सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। दो दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन सत्र को संबोधित किसने किया था? तो हमारे शिक्षा मंत्री ने किया था, रमेश पोखरियाल निशंक ने, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ ने अपने कर्मियों के लिए पेंशन कॉर्नर मोबाइल ऐप विकसित किया है। तो पेंशन भोगियों तक पहुंचने के लिए, उन्हें वन स्टॉप सोल्यूशन देने के लिए, उनकी समस्याओं को सॉल्व करने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म ये दिया गया है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है इसके बारे में। इस ऐप का नाम पूछा जा सकता है कि सीआईएसएफ ने कौन सा ऐप जारी किया है, वनडे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो इसका नाम है पेंशनर्स कॉर्नर। इनमें से कौन सा कथन नॉट करेक्ट है? केंद्रीय कोयला और खनन मंत्री श्री प्रहलाद जोशी ने 2030 तक 100 मिलियन टन कोयला गैसीकरण का लक्ष्य निर्धारित किया है। ये पूछ लेते हैं कभी-कभी एनर्जी से संबंधित क्वेश्चन में, ठीक है ये, इसको याद रखिएगा। 4 लाख करोड़ इन्वेस्ट किए जाएंगे इसमें, ये भी सही है। गवर्नमेंट जो है ये 30% कंसेशन प्रोवाइड करेगी क्या रेवेन्यू शेयर जो कोल गैसिफिकेशन के लिए यूज़ होगा, 30% नहीं शेयर करेगी। गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि हम करेंगे 20%, ठीक है। तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा स्टेटमेंट यहाँ से, तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पर ओनली थ्री रॉन्ग है, ओनली थर्ड। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय सड़क और परिवहन राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ महाराष्ट्र के किस जिले में कई सड़क और पुल परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? तो ये रखी गई है अकोला में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा कथन सही है? C S I R C M E R I ने विश्व के सबसे बड़े सोलर वृक्ष को विकसित किया है। इस सौर वृक्ष को पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में C S I R C M E R I की आवासीय कॉलोनी में इसको स्थापित किया गया है। सौर वृक्ष से हम जो है बारह हज़ार से चौदह हज़ार यूनिट बिजली बना सकते हैं। इसकी स्थापित क्षमता इलेवन पॉइंट फाइव किलो के वी पी है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। सारे के सारे सही है इसके बारे में। एटलीस्ट जो आपको बात याद रखनी है वो ये है कि सौर वृक्ष जो है किसने डेवलप किया है और कहाँ पर लगाया गया है। तो सी एस आई आर के सी एम ई आर आई ने डेवलप किया है। सी एम ई आर आई का फुल फॉर्म आप हमको कमेंट करके बताइए, क्या मतलब है इसका, कौन सा इंस्टीट्यूट है ये सी एस आई आर के अंतर्गत आने वाला। आगे है कि 19 अगस्त 2020 को, 29 अगस्त 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उत्तर प्रदेश के झांसी रानी लक्ष्मीबाई कृषि विश्वविद्यालय के कॉलेज और प्रशासनिक भवनों के उद्घाटन किसने किया था? तो ये किया था पीएम ने, ऑप्शन नंबर बी। ये यूपीजी के संबंधित फैक्ट है, इस वजह से हमने इसको लिया है। उसके बाद साठवें अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी मंच आर्मी 2020 के संबंध में सही कथन चुने। इसका आयोजन तेईस से उनतीस अगस्त 2020 को मॉस्को रूस के पास पैट्रियाटिक पार्क में किया जाएगा। ठीक है, भारतीय मंडप मंडप यानी भारतीय पवेलियन जो लगेगा उसका उद्घाटन राजकुमार और रूस में भारतीय राजदूत डी बाला वेंकटेश वर्मा ने किया था। रूसी रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस और प्रदर्शन प्रदर्शनी लिमिटेड आईसीई लिमिटेड द्वारा संचालित किया जा रहा है। जहां पर बहुत कोर डिफेंस करंट अफेयर आ सकता है वहां पर आ सकता है ये। डी इसका आंसर हो जाएगा, सारे सही है। आगे क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने नागरिक केंद्रित मोबाइल ऐप जारी किए हैं? एक अमा शहर है, ठीक है, और एक है शहर स्वच्छता या स्वच्छ शहर। तो आमा जहाँ भी लग जाता है तो आप समझ लीजिए कि ज़्यादातर संभावना है कि वो चीज़ है ओडिशा से संबंधित, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? आपूर्ति श्रृंखला की तन्यकता यानी फ्लेक्सिबिलिटी पर, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ सप्लाई चेन पर India Australia Japan ministers meet हुई थी। मंत्रियों ने स्वतंत्र, निष्पक्ष, समावेशी, गैर भेदभावपूर्ण, पारदर्शी और स्थिर व्यापार तथा निवेश का माहौल समर के निवेश का माहौल स्थापित करने का समर्थन किया। भारत की तरफ से इसमें भाग लिया था पीयूष गोयल जी ने। सारे सही है, आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above.
भारतीय रेल ने अभी एक मेडबॉट विकसित किया है। ये रिमोट नियंत्रित मेडिकल ट्रॉली है बेसिकली कोविड नाइन्टीन रोगियों को भोजन दवा पहुँचाने के लिए और संक्रमण को भी रोकने के लिए। ये पहल वाराणसी में जो डीजल रेल इंजन कारखाने में जो केंद्रीय चिकित्सालय चल रहा है, जहां कोविड नाइन्टीन के मरीज हैं, उनके लिए शुरू किया गया है ये ट्रॉली। तो दोनों सही है, वन और टू बोथ सही, सी। आगे क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने जीवन बीमा निगम लिमिटेड एल आई सी के माध्यम से भारत भर में बासठ सैन्य क्षेत्रों में काम करने वाले दस हज़ार से अधिक कर्मचारियों के लिए छावनी कोविड योद्धा संरक्षण योजना शुरू की है? राजनाथ सिंह के द्वारा ये योजना शुरू की गई है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? हाल ही में लद्दाख और लक्षद्वीप ने ज्वाइन किया है one nation one ration card scheme को। इन दोनों यूटीज के शामिल होने के बाद 24 राज्य इससे जुड़ चुके हैं। बताना है कौन सा यहाँ पर नॉट करेक्ट है। तो नॉट करेक्ट यहाँ पर यह है कि 24 राज्य जुड़ चुके हैं, एक्चुअली 26 ये नंबर पहुँच चुका है इनके जुड़ने के बाद से, और जल्दी ये कोटा पूरा होने वाला है, सभी पूरे देश में लागू हो जाएगा। आंसर हो जाएगा यहाँ पर ओनली टू, सेकंड वाला रॉन्ग है केवल, बाकी फर्स्ट वाला करेक्ट है। एक सितंबर 2020 को विद्युत और न, नव और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार जिनका राजकुमार सिंह, इन्होंने बिजली के लिए pan India green term ahead market का शुभारंभ कहाँ से किया है? तो इसका शुभारंभ हुआ है न्यू दिल्ली से। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने मेक इन इंडिया को प्रमोट करने के लिए 2580 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। देश भर में ब्लॉक स्तर के समूहों के विकास के लिए कपड़ा मंत्रालय ने राष्ट्रीय हथकरघा विकास कार्यक्रम लागू किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों करेक्ट हैं। आगे क्वेश्चन है, 31 अगस्त 2020 को मेरकॉम कैपिटल ने ऑपरेटिंग अंडर कंस्ट्रक्शन और सम्मानित परियोजनाओं के मामले में किस कंपनी को विश्व की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा उत्पादन परिसंपत्ति ओनर के रूप में स्थान दिया है? ठीक है, मतलब मेरकॉम कैपिटल ने इनमें से किस कंपनी को world's largest solar power generation asset owner के रूप में नामित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा Adani green energy limited, AGIL, option number B. UPPCS में न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी से काफ़ी सारे सवाल आते हैं, खासकर डेवलपमेंट से रिलेटेड, तो इसको भी एक बार जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद है कि गंदगी छोड़ो भारत अभियान चलाया गया था, इसके संबंध में सही कथन चुनना है। पहला यहाँ पर है कि इस अभियान की शुरुआत मध्य प्रदेश से हुई थी, पंद्रह दिनों तक ये चला, सही। उसके बाद पैंतीस लाख लोगों ने पार्टिसिपेट किया इसने तीन सौ अठहत्तर यू एल बीस में से। इस कैंपेन में करीब इकहत्तर सौ अठहत्तर प्रोग्राम चलाए गए थे, ठीक है, अलग अलग जगहों पर। उसके बाद भूपेंद्र सिंह जो अर्बन डेवलपमेंट और हाउसिंग मिनिस्टर हैं मध्य प्रदेश से, उन्होंने इस कैंपेन को शुरू किया था। तो एम पी जी के रिलेटेड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल था, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, चारों सही है। उसके बाद भारत की पहली कंपनी कौन सी बनी है जिसे हाल ही में डच फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी के ग्लोबल टॉप ट्वेंटी डेयरी कंपनियों की लिस्ट में सोलहवां स्थान मिला है? तो ये है Amul dairy, option number A, Amul dairy.
इसमें अगर पूछ लें कि फर्स्ट कौन है तो फर्स्ट जो है नेस्ले फ्रांस की, ठीक है, जिसकी चॉकलेट्स वगैरह आती हैं। दूसरी डेयरी कॉमर्स ऑफ अमेरिका और तीसरी डेनन। तो ये याद रखिएगा। अमूल जो है Anand milk union limited Gujarat है इसका फुल फॉर्म। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर नॉट करेक्ट है? साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया 2021 में साइकिल शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगी, ये हम देख चुके हैं। स्पोर्ट्स करंट अफेयर में भी ये सही है। ऑब्जेक्टिव है to promote culture of cycling in the country, ये भी सही है। साइकिलिंग ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात में नहीं होगी, ये तीन अलग अलग वेन्यूज़ हैं इसकी। वेन्यूज़ कौन कौन सी हैं? दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर। तो इस वजह से तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पर रॉन्ग हो जाता है, option number C. Global innovation index आ चुका है 2020 का, भारत को इसमें अड़तालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। और इसमें आपको बताना है किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। प्रथम स्थान स्विट्जरलैंड को प्राप्त हुआ है, दूसरा स्थान स्वीडन को प्राप्त हुआ है, ठीक है। अमेरिका जो है थर्ड पर है, ब्रिटेन फोर्थ पर और नीदरलैंड फिफ्थ पर, लास्ट पर है येमेन। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? प्रधानमंत्री मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मिशन कर्मयोगी को लॉन्च करने की शुरुआत की है। कर्मयोगी का उद्देश्य पारदर्शिता, प्रौद्योगिकी के माध्यम से भविष्य के लिए सरकारी कर्मचारियों को अधिक सृजनात्मक, रचनात्मक, नवोन्मेषी बनाना है। तो मिशन कर्मयोगी के बारे में दोनों सही है, आंसर हो जाएगा सी, बोथ करेक्ट। सांकेतिक भाषा दिवस यानी कि साइन लैंग्वेजेस डे हम लोग कब बनाते हैं? तेईस September को, ऑप्शन नंबर डी। एक विश्व समुद्री दिवस 2020 का मुख्य विषय एक सतत ग्रह के लिए सतत शिपिंग है। ये कब मनाया जाता है? वर्ल्ड मैरीटाइम डे ये मनाते हैं 24 तारीख को, 24 September को, ऑप्शन नंबर ए। गुजरात विधानसभा ने 24 September को गुंडे और असामाजिक गतिविधियों का रोकथाम रोकथाम अधिनियम जो है पारित किया है। इस अधिनियम में असामाजिक तत्वों और अपराधियों से सख्ती से निपटने के लिए इसमें सात साल जो सजा थी उसको दस साल तक कर दिया गया है। तो दोनों सही है, इसमें आंसर हो जाएगा C, both one and two. तीन September 2020 को भारत और रशिया के सहयोग से कहां पर A K two zero three assault rifles factory स्थापित की गई? स्थापित की गई अमेठी, उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। वेस्टर्न और सदर्न ओपन 2020 के संबंध में सही कथन चुने। प्रतियोगिता का आयोजन कहां पर हुआ था? मध्य न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है ये। उसके बाद मेन सिंगल किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने जीता। और विमेन सिंगल किसने जीता? ये जीता है विक्टोरिया एजरेंका ने, ठीक है। तो सारे के सारे स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। मेन सिंगल, विमेन सिंगल आपको खाली याद रखने हैं। इसमें रनर अप का नाम भी चाहे तो देख सकते हैं। रनर अप विमेन में नाओमी ओसाका और मेन में जो है मिलास रोनिक। तो आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above correct.
29 अगस्त 2020 को international day against nuclear test मनाया गया। पर्पस है कि पूरे तरीके से न्यूक्लियर वेपन्स को कम करना है, तो आंसर हो जाएगा सी, दोनों सही है, वन एंड टू बोथ। 30 अगस्त 2020 को कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा और रा-, रेल राज्य मंत्री सुरेश सी अंगड़ी ने कहाँ से कहाँ तक पहली बार रोल ऑन रोल ऑफ सेवा की शुरुआत की है? तो, आ, रोल ऑन रोल ऑफ चलेगा ये, आ, नेलमंगला से लेकर बेल तक, ऑप्शन नंबर ए। तो नेलमंगला कहाँ पर है? नेलमंगला ये बेंगलुरु के निकट है और बेल कहाँ पर है? सोलापुर के निकट। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 1 से 7 सितंबर को मनाया गया। केंद्रीय उर्वरक विभाग ने 1 से 15 सितंबर तक स्वच्छता पखवाड़ा मनाया, ये भी सही है। ओडिशा ने जो है, अ, कह सकते हैं कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए नदी परिभ्रमण शुरू करने की कोई की घोषणा की है। तो तीनों ही सही है यहाँ पर। टूरिज्म संबंधित डेवलपमेंट्स, आंसर हो जाएगा D, all of the above. Okay, आगे है, अ, बेल्जियम ग्रैंड प्री 2020 का खिताब लुइस हैमिल्टन ने जीता है। दूसरे स्थान पर कौन है? आप ये स्किप कर सकते हैं, दूसरा स्थान केवल आप विनर का ही नाम ध्यान रखिएगा। मर्सिडीज के जो ड्राइवर हैं Lewis Hamilton, Belgium grand prix इन्होंने जीती है, बस यही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ज़्यादा कुछ नहीं। आगे है कि राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान सम्मेलन 2020, इसके संबंध में सही कथन चुनने। तो ये 3 से 4 सितंबर को नई दिल्ली में हुआ। अर्जुन मुंडा ने इसको संबोधित किया था, ठीक है। और जनजातीय कार्य मंत्रालय भारतीय लोक प्रशासन संस्थान नई दिल्ली द्वारा आयोजन इसका किया गया, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा C, 1 and 2 both correct. तो ये है आपका राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान सम्मेलन 2020 के बारे में, दोनों कथन सही। उसके बाद शतरंज प्रतियोगिता एफ आई डी ई का ऑनलाइन चेस ओलंपियाड हुआ था, इसमें भारतीय टीम को किस टीम के साथ संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया? तो रशिया के साथ। डिस्कस कर चुके हैं स्पोर्ट्स करंट अफेयर में। उसके बाद ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की 5वीं बैठक 2020 के संबंध में गलत कथन चुने। इसका आयोजन जो है चीन के चेयरमैनशिप में हुआ था, यहाँ पर ब्राजील लिखा हुआ है जो कि गलत है, ठीक है। यहाँ पर होना चाहिए, होना चाहिए चाइना, चीन की अध्यक्षता में हुआ था ना कि ब्राजील। तो ये वाला रॉन्ग हो गया, हमको रॉन्ग वाला ही बताना है, ओनली वन। बाकी दूसरा वाला सही है कि भारत की तरफ से जो पर्यटन राज्य मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार जिनका है प्रहलाद पटेल, ये शामिल हुए थे। इंद्र एक्सरसाइज हम लोग किसके साथ करते हैं? हम लोग करते हैं रशिया के साथ। और जब हम, अ, एयर एक्सरसाइज करते हैं रशिया के साथ तो इसका आंसर, तो इसका नाम क्या हो जाता है? इसका आंसर हो जाता है एविया इंद्र, एविया इंद्र। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के बारे में सही कथन चुनना है। ये 8 सितंबर को मनाते हैं हम लोग हर साल। 2020 की थीम थी साक्षरता, शिक्षण और शिक्षा, कोविड नाइन्टीन संकट के दौरान या उसके बाद, ठीक है, यानी कि, अ, literacy, teaching and learning in COVID nineteen crisis and beyond. और भारत में एवरेज लिटरेसी रेट है जो है ये 77.7% है, सही है, ये सारे आंकड़े सही हैं। आंसर हो जाएगा D, all of the above, यानी उप-, उपर्युक्त सभी।
साक्षरता की बात आई गई तो अपने आंकड़े देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश की लिटरेसी छियासठ दशमलव चार प्रतिशत है, ठीक है, सबसे कम है। उसके बाद केरल की साक्षरता दर सबसे अच्छी है देश में, छियानवे दशमलव दो प्रतिशत, दिल्ली में अट्ठासी दशमलव सात प्रतिशत। उसके बाद सात september को संपूर्ण विश्व में नीले आसमान के लिए प्रथम अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस मनाया गया। इसको सबसे पहली बार कब मनाया गया था ये बताना है। इसका, इसको मनाने का संकल्प लिया गया था 19 दिसंबर 2019 को। डी। अगला कथन, अगला सवाल है, इसमें पहला कथन है कि यूरोपीय निवेश निवेश बैंक कानपुर की पहली मेट्रो लाइन के निर्माण के लिए पैंसठ करोड़ यूरो का निवेश करेगा। ठीक है ये। उसके बाद ICICI Prudential Life Insurance Limited ने लॉन्च किया एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वॉइस चैटबॉट जिसका नाम है लीगो। गूगल असिस्टेंट आधारित है। आंसर हो जाएगा इसमें सी, बोथ यहाँ पर करेक्ट है, वन टू बोथ। कारोबारी सुगमता के आधार पर राज्यों को रैंकिंग दी गई है, चौथा संस्करण है ये। उत्तर प्रदेश को इसमें दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो यूपीपीसीएस वाले जरूर याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश को इसमें प्राप्त हुआ है रैंक सेकंड। उसके बाद है कि किस स्टेट को यहाँ पर पहली रैंक मिली है बताना है। तो पहली रैंक मिली है आंध्र प्रदेश को, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तीसरे पर है तेलंगाना, चौथे पर है आपका मध्य प्रदेश, पांचवें पर है झारखंड और सबसे अंतिम पर है त्रिपुरा। उसके बाद सात september 2020 को डीआरडीओ के हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी प्रदर्शन यान यानी कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेशन व्हीकल का सफल परीक्षण किया गया व्हीलर आइलैंड में। हमको बताना है कि ये व्हीलर आइलैंड कहाँ पर है। व्हीलर आइलैंड ओडिशा में है, option number B, Odisha. World suicide prevention day ये मनाते हैं हम लोग september टेन को। थीम भी सही दी हुई है और ऑब्जेक्टिव भी सही दिया हुआ है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा D, all of the above, उपरोक्त सभी। इरादा अभियान शुरू किया गया है, ये किसने शुरू किया है? जम्मू कश्मीर ने। अभियान राज्य के डोडा जिले के उपायुक्त डॉक्टर सागर डोईफोड ने शुरू किया। अभियान का उद्देश्य राज्य में विभिन्न सामाजिक कल्याण यानी कि सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स का लाभ दिलाना है उन अभ्यर्थियों को जिनका नाम रह गया या फिर जो एलिजिबल है लेकिन इसका लाभ नहीं ले पा रहे हैं, उनको इसका बेनिफिट देना है। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above statement are correct. चुनौती या फिर challenge next gen startup challenge प्रतियोगिता कुछ चुने हुए क्षेत्रों में काम कर रहे लगभग 300 स्टार्टअप्स की पहचान करना इसका लक्ष्य है। ये चैलेंज किसने शुरू किया है? ये चैलेंज शुरू किया है रविशंकर प्रसाद ने, ऑप्शन नंबर बी। इसको चिन्हित स्टार्टअप्स को 25 लाख रुपए की शुरुआती फंड और अन्य सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी इस चैलेंज कंपटीशन के तहत। जी ट्वेंटी के शिक्षा मंत्रियों की वर्चुअल मीट पर बात करना है। इसका आयोजन हुआ था यहाँ पर, मतलब पाँच september को हुआ था वर्चुअल माध्यम से। हमारे इंडिया को रिप्रेजेंट किया था हमारे शिक्षा मंत्री ने, ये भी सही है, लेकिन इसको होस्ट कर रहा था सऊदी अरब, ना कि भारत, ठीक है। India is not hosting, Saudi Arab is hosting या सऊदी अरब हैज़ होस्टेड, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ओनली थर्ड इनकरेक्ट है, बाकी सारे करेक्ट हैं, ठीक है। ये इनकरेक्ट, बाकी सारे करेक्ट।
हाल ही में किस संस्था के शोधकर्ताओं ने फेफड़े के कैंसर के लिए नैदानिक थेरेपी विकसित की है? तो ये विकसित किया Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research Bengaluru ने। विश्व ओजोन दिवस जो 16 september को होता है, इस बार इसकी थीम थी ozone for life 35 years of ozone layer protection. ये हम लोग कब बनाते हैं? ये मनाते हैं सोलह को, ये हमने बताया आपको। यूएस ओपन अभी कंडक्ट किया गया है, हमको बताना है कौन सा सही है। प्रतियोगिता में पुरुष एकल में यानी मेन सिंगल में डोमिनिक थीम ने इसको जीता है अलेक्जेंडर ज्वेरेव को हरा करके, ठीक है ये। उसके बाद है कि इस कंपटीशन में विमेन सिंगल में नाओमी ओसाका ने जीता है इसको विक्टोरिया एजरेंका को हरा कर। दोनों के दोनों यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा इसमें both one and two correct. इसको बिल्कुल याद कर लीजिएगा, जैसे स्टेटमेंट लिखी हुई है पूछी जा सकती है। 16 september 2020 को योशिदे सुगा ने जापान के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है शिंजो आबे के स्टेप डाउन करने के बाद। ये किस पार्टी से संबंधित हैं? तो लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित हैं। उसके बाद है इस रैंकिंग का उद्देश्य राज्यों में नवाचार की क्षमता को विकसित करना है। राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2019 के बारे में बता रहे हैं। इस रैंकिंग के अनुसार गुजरात सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य रहा है, ठीक है। उसके बाद है कर्नाटक और केरल को टॉप परफॉर्मर की कैटेगरी में इंक्लूड किया गया है। महाराष्ट्र, ओडिशा, बिहार, राजस्थान को लीडिंग कैटेगरी में इंक्लूड किया गया है। सारे रिजल्ट यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. Aspiring leading state में हरियाणा, झारखंड, पंजाब, तेलंगाना, उत्तराखंड है। बाकी इमर्जिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम कहाँ पर डेवलप हो रहा है? आंध्र प्रदेश में, असम में, छत्तीसगढ़ में। ये रैंकिंग एक बार आप खुद से भी ज़रूर देखिएगा, एक बार पीआईबी में जा करके पढ़ें, आने की संभावना बहुत है। जहाँ पर भी आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इनोवेशन या फिर न्यू रिन्यूएबल मिले, समझ लीजिए यूपीपीसीएस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वो डेटा है। Economic freedom index of the world 2020 report में भारत को 105वां स्थान मिला है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। हमको बताना है टॉप पोजीशन पर कौन है। टॉप पर है इनके हिसाब से हांगकांग है, दूसरे पर सिंगापुर है, न्यूजीलैंड तीसरे पर है, स्विट्जरलैंड चौथे पर है, ऑस्ट्रेलिया इनके हिसाब से पाँचवें पर है और वेनेजुएला अंतिम स्थान पर है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? पहला रॉन्ग है, नाबार्ड ने नहीं शुरू किया है ये लोन देना सफल के लिए, ऑर्गेनिक कॉटन ग्रोवर्स के लिए सफल नाम से जो लोन देना शुरू किया है वो एसबीआई ने शुरू किया है, ठीक है। गेंदबाज मिच क्लेडन को गे, की गेंदबाजी पर प्रतिबंध लगा दिया है। काउंटी टीम ससेक्स जो खेलती है, सैनिटाइजर लगाया था उन्होंने बॉल पर, इस वजह से उनको सस्पेंड किया गया है। आंसर हो जाएगा इसमें ओनली वन, क्योंकि इसमें नॉट करेक्ट पूछा है, ओनली वन है, बाकी सेकंड करेक्ट है। भारत को 116वां स्थान मिला है ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में। हमको बताना है कि टॉप पोजीशन पर कौन है इस इंडेक्स में। टॉप पर है सिंगापुर, दूसरे पर है हांगकांग, जापान तीसरे पर, दक्षिण कोरिया चौथे पर, कनाडा पांचवें पर और अफ्रीकन रिपब्लिक ये फाइनल प्लेस पर।
हाल ही में केंद्र सरकार ने आयुध निर्माणी बोर्ड के निगमीकरण की निगरानी हेतु एक उच्च अधिकार प्राप्त मंत्रियों का समूह सृजित किया, यानी कि आपका ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स। तो इस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर के चेयरपर्सन कौन बनाए गए हैं? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, ऑप्शन नंबर ए। आगे है अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस के संबंध में सही कथन चुने। हर साल 15 september को मनाया जाता है। पर्पस है make people aware about democracy and its associated institutions, सही है। मेन पर्पस है कोविड नाइन्टीन स्पॉटलाइट ऑन डेमोक्रेसी, आंसर हो जाएगा D, all of the above. 14 September 2020 को केंद्र सरकार ने राजेश खुल्लर को विश्व बैंक समूह के नए कार्यकारी निदेशक के तौर पर नियुक्त किया है। उनका कार्यकाल कब तक रहेगा ये बताना है। उनका कार्यकाल रहेगा 31 अगस्त 2023 तक, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, यानी 3 साल के लिए। आगे हिमाचल प्रदेश सरकार और विश्व बैंक ने हिमाचल प्रदेश सड़क राज्य सड़क परिवर्तन परियोजना के कार्यान्वयन के लिए 82 मिलियन का ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। 30 नवंबर 2020 को शंघाई सहयोग संगठन के प्रमुखों का एक शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत करेगा। तो दो, दोनों ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। एससीओ के हेड्स की समिट इंडिया होस्ट करेगा नवंबर 2020 में, ध्यान रखिएगा। आंसर हो जाएगा सी इसमें, बोथ करेक्ट। हम लोग किसके जन्म दिवस के अवसर पर इंजीनियर्स डे मनाते हैं ये पूछा गया है। तो एम विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस पर मनाया जाता है अभियंता दिवस, यानी कि इंजीनियर्स डे। सत्ताईसवां आसियान क्षेत्रीय मंच के विदेश मंत्रियों की बैठक के संबंध में सही कथन चुनना है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वियतनाम की अध्यक्षता में हुआ था, ठीक है। उसके बाद है कि इसमें minister of state for external affairs V Muraleedharan ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया, ठीक है। एक्सचेंज किए गए थे views, regional issues, international issues यहाँ पर, ठीक है। नॉर्मल से ये क्वेश्चन है, आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. तो इसमें कुल मिलाकर के इन चीज़ों पर वार्ता हुई थी, to increase cooperation against infectious disease prevention, treatment of children recruited by और related to terrorist groups, cooperation in the use of ICT in the field of security and in the context of international security. 30 अगस्त 2020 को BMW चैंपियनशिप 2020 का खिताब जॉन रैम ने जीता था, ये याद रखना है आपको। जॉन रैम ने खिताब जीता है BMW चैंपियनशिप का। सेकंड पर कौन रहा था ये बताना है आपको। सेकंड वैसे तो पूछा नहीं जाएगा तो फिर भी बता देते हैं। इसका आंसर डस्टिन जॉनसन है, सेकंड पर रहे, लेकिन जॉन रैम का नाम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्पेन के गोल्फर हैं, इन्होंने BMW चैंपियनशिप 2020 जीती थी। आयुर्वेद शिक्षण और अनुसंधान संस्थान विधेयक के बारे में सही कथन चुनना है। विधेयक के माध्यम से देश में एक आधुनिक आयुर्वेदिक संस्थान की स्थापना की जाएगी, ठीक है। और इस इंस्टीट्यूट का नेम होगा Ayurveda institute of teaching and research, और इस इंस्टीट्यूट की स्थापना होगी जामनगर गुजरात में, ठीक है। ये सारे आंसर हो जाएगा D, all of the above.
इनमें से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, इंडिया को रिप्रेजेंट किया जो है प्रकाश जावड़ेकर जी ने इस कॉन्फ्रेंस में, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई थी जी ट्वेंटी इन्वायरमेंट मिनिस्टर्स की मीट, लेकिन इसको प्रिसाइड किया था सऊदी अरब ने, ब्राज़ील ने नहीं किया था। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा देश में मार्च 2025 तक या फिर इसके अंत तक प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्रों की संख्या बढ़ाकर 10,500 करने का लक्ष्य रखा है। वर्तमान में हमारे कितने जन औषधि केंद्र चल रहे हैं ये बताना है। तो सबसे पहले तो टारगेट आपको याद रखना है, ये 10,500 करना है। 15 september 2020 तक उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार कितने जन औषधि औषधि केंद्र भारत में? छाछठ सौ छाछठ सौ छः हैं, मतलब डबल सिक्स ज़ीरो सिक्स, याद रखना आसान है, डबल सिक्स ज़ीरो सिक्स हैं। उसके बाद है, हाल ही में किस संस्था ने खेती में लगी महिलाओं की स्थिति में सुधार लाने के लिए भारतीय किसानों की आय बढ़ाने के लिए 4.5 मिलियन डॉलर राशि के दो अनुदानों की घोषणा की है? तो ये है Walmart foundation. Walmart foundation loan देगा यहाँ पर 4.5 मिलियन डॉलर का। उसके बाद है, हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेता को यूनिसेफ में बच्चों के लिए जो अभियान चलाया जा रहा है फॉर एवरी चाइल्ड, इसका सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया गया है? तो ये है Ayushmann Khurrana, option number A. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के बारे में बताना है। यहाँ पर 10 september 2020 को डिजिटल मोड से इसको लॉन्च किया गया था और 20,050 करोड़ रुपए एस्टिमेट है खर्च किए जाने का। ई गोपाला ऐप लॉन्च किया गया था, an overall breed improvement market and information portal जो फार्मर्स को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। तो तीनों सही है यहाँ पर, आंसर है इसमें D, all of the above. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जयपुर में पत्रिका गेट का उद्घाटन किया गया, पत्रिका गेट। उसके बाद दो बुक रिलीज की गई यहाँ पर, संवाद उपनिषद और अक्षर यात्रा। इन दोनों किताबों के लेखक हैं गुलाब कोठारी, चेयरमैन जो मैगजीन ग्रुप के हैं। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. हाल ही में किस राज्य द्वारा संस्कृत को आम बोलचाल की भाषा के रूप में बढ़ावा देने के लिए संस्कृत ग्राम बनाने का निर्णय लिया गया है? तो लिया गया निर्णय उत्तराखंड में, ऑप्शन नंबर बी। सात september 2020 को राज्य सरकार ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गोधन न्याय योजना के तहत उत्तर प्रदेश में छिहत्तर हज़ार आठ सौ तीन गोबर विक्रेताओं के तृतीय किस्त के रूप में छः दशमलव दो सात करोड़ रुपए का भुगतान किया और गोधन न्याय योजना ऐप भी शुरू किया। तो किस राज्य की सरकार ने किया है? ये किया है छत्तीसगढ़ की सरकार ने, ऑप्शन नंबर सी, छत्तीसगढ़। अगले क्वेश्चन में करेक्ट बताना है, पहला करेक्ट है। उसके बाद है कि इंडिया एग्रीमेंट कर रहा है यूएस और ब्राज़ील के साथ 5G टेक्नोलॉजी डेवलप करने में। ठीक है, आंसर हो जाएगा C, one and two both correct. नौ किलोमीटर लंबा बिहार में कोसी रेल महासेतु का उद्घाटन किया गया। ये महासेतु बिहार के किन दो जिलों को जोड़ता है? तो ये जोड़ता है निर्मली और सरायगढ़ को। इनमें से हमको बताना है महाराष्ट्र सरकार के किस विभाग ने फाइव स्टार ग्राम योजना या गांव योजना शुरू की है। फाइव स्टार विलेज स्कीम शुरू की है महाराष्ट्र के पोस्टल डिपार्टमेंट ने।
पूर्व मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत की 133वीं बर्थ एनिवर्सरी जो है कब मनाई गई थी? 10 september को, ठीक है, 10 september को इनका जन्म हुआ था अल्मोड़ा उत्तराखंड में। भारत जल्द ही ऑस्ट्रेलिया, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ तो टू प्लस टू संवाद को शामिल करते हुए क्वाड मीट करेगा, यानी कि इसमें जो है जापान इंडिया शामिल होंगे, ऑस्ट्रेलिया जापान और यूएस भी, भी शामिल हो जाएगा इसमें। तो ये क्वाड यानी चार नेशंस का ये संवाद होगा, ठीक है, ये करेक्ट है। उसके बाद है कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस आठ इनिशिएटिव्स यहाँ पर लॉन्च किए गए हैं। फर्स्ट मतलब ये अंत प्रथम विश्व सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन में आठ पहलें शुरू की गई हैं, ठीक है, ये भी आंसर हो जाएगा सी, बहुत correct. Indira Gandhi peace prize 2020, 2019 वाला, मतलब जो 2020 में दिया जा रहा है, ये किसे मिला है? सर डेविड एटनबरो को, option number B. Alzheimer's day हम लोग कब बनाते हैं? 21 september को। 12 सितंबर 2020 को Antrim Coast half marathon British athlete Mohamed Farah ने जीता है, ये सही है, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी, इसमें भी दोनों करेक्ट हैं। हाल ही में जारी नवाचार सूचकांक में भारत को अड़तालीसवां स्थान मिला है, ठीक है, इसमें हमको बताना है किस कंट्री को पहला स्थान मिला है, तो ये है स्विट्ज़रलैंड, ऑप्शन नंबर ए। बाकी स्वीडन सेकंड पर, अमेरिका थर्ड पर, ब्रिटेन फोर्थ, नीदरलैंड फिफ्थ पर है। दक्षिण कोरिया पहली बार टॉप टेन में शामिल हुआ है इसमें, याद रखिएगा, आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए इसमें। अगला सवाल है, इसमें पहला स्टेटमेंट कि 2020 में भारत जो है चार पायदान चढ़कर अड़तालीसवें स्थान पर पहुंच गया है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में, ठीक है ये। उसके बाद कैरेबियन प्रीमियर लीग 2020 का टाइटल ट्रिनबैगो नाइट राइडर्स ने जीता है, ये भी सही है, आंसर हो जाएगा इसमें वन एंड टू बोथ। हाल ही में वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? पहले स्थान पर है आपका तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर बी। 2020 september को हम पोषण माह के रूप में मना रहे हैं, ये सही है। उसके बाद अब Billie Jean cup, Billie Jean King cup नाम दिया जाएगा, फेड कप जो होता है टेनिस का, उसको। दोनों सही है, आंसर हो जाएगा सी। 2018 में भी जो है पोषण माह के रूप में september को मनाया था हमने, 2019 में भी और अब 2020 में भी, दोनों ही सही है यहाँ पर, आंसर हो जाएगा बोथ करेक्ट। फॉर्च्यून ग्लोबल, ये आरओ पेपर में पूछा गया था। अब 2020 में भारत की सात कंपनियां शामिल हैं, प्रथम स्थान पर कौन है बताना है। तो प्रथम स्थान पर पिछले साल भी रिलायंस थी, इस साल भी रिलायंस है, ठीक है। और 500 बड़ी कंपनियों में, पूरे विश्व की 500 बड़ी कंपनी में शीर्ष पर है वॉलमार्ट, भारत की शीर्ष पर है रिलायंस, उसके बाद आईओसी है। इसकी पिक हमने दी थी टेलीग्राम पर, टेलीग्राम को जरूर, टेलीग्राम पर study for civil services को जरूर फॉलो करिए, बहुत अच्छा अच्छा आपको मिलता जाता है, खासकर एग्जाम से पहले ऐसा कंटेंट कि आप 10-5 क्वेश्चन आगे रह सकते हैं एग्जाम में। अगस्त 2020 में आरबीआई द्वारा जारी वित्तीय शिक्षा के लिए रणनीति 2020-2025 में फाइव सीज को शामिल किया गया है। इसमें पाँच सी का मतलब क्या है? तो पाँच सीज का मतलब है कंटेंट, कैपेसिटी, कम्युनिटी, Communication collaboration, option number A इसमें सही है, ये याद कर लीजिएगा। किसान रेल सर्विस के बारे में आप सही कथन चुनिए यहाँ पर। पहला है कि 9 सितंबर 2020 को देश की दूसरी और दक्षिण भारत की पहली किसान रेल शुरू की गई थी, ठीक है। उसके बाद है कि इसके माध्यम से आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से दिल्ली के आदर्श नगर रेलवे स्टेशन तक कृषि उत्पादों की ढुलाई की गई, की जाएगी, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। पहली किसान रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी आप हमको कमेंट करके बताइए, और उससे ले जाया गया उत्पाद कौन सा था, बनाना था, बताइए कहाँ से कहाँ तक चली थी, बताइए कमेंट में। आगे है कि महामारी संशोधन विधेयक 2020 के संबंध में सही कथन चुनना है। एपिडेमिक अमेंडमेंट बिल राज्यसभा से पारित हो गया था 19 सितंबर को। एपिडेमिक एक्ट अठारह सौ सत्तानवे का जो है उसको अमेंड किया गया है, इसमें नए प्रोविजंस जोड़े गए हैं, दोनों ही सही हैं इसमें, one and two both correct. अंतर्राष्ट्रीय तटीय सुरक्षा दिवस के संबंध में सही कथन चुनना है। 19 सितंबर को मनाया गया। पर्पस है to encourage people to clean beaches, और मेन जो थीम है achieving a trash free coast line, ये तीनों ही सही है। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above, उपर्युक्त सभी सही। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना के बारे में सही कथन चुनना है। ये गुजरात की योजना है, ठीक है, और इसका उद्देश्य जो है विमेन को फ्री एजुकेशन देना है क्या नहीं, इसका उद्देश्य है फ्री रियायती दर पर लोन उपलब्ध करवाना विमेन को। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट में ऑप्शन नंबर बी। प्रधानमंत्री मोदी जी ने सितंबर 2020 मंथ में बिहार में कितने बुनियादी ढांचे परियोजनाओं की नींव रखी है बताना है, और इनकी कीमत कितनी है। तो सात बुनियादी ढांचों की नींव रखी गई है, 541 करोड़ रुपए जिनका कीमत होगी। बी यहाँ पर सही है। bpsc वाले इसको जरूर देखिएगा और इसकी डिटेलिंग भी देखिएगा। My family my responsibility campaign जो है ये महाराष्ट्र में चलाई गई है कोविड से निपटने के लिए, ठीक है। बीएमसी इसको संचालित करेगा, बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जो है वो करेगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा both correct, C. Video conferencing के माध्यम से ओडिशा के सीएम ने गरिमा स्कीम शुरू की है। ये सैनिटाइजेशन वर्कर के लिए है। करीब बीस हज़ार करोड़ सैनिटाइजेशन वर्कर को ये शामिल करेगी प्रॉफिट देने के लिए। और सेफ्टी और डिग्निटी सैनिटाइजेशन वर्कर या सफाई कर्मियों की मेंटेन करना इस योजना का लक्ष्य है गरिमा स्कीम का। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सही होगा D, all of the above. Bala Saheb Thackeray accidental insurance scheme लाई है महाराष्ट्र की सरकार। इसमें हमको बताना है कि रोड एक्सीडेंट पर फ्री मेडिकल सर्विसेज गवर्नमेंट और प्राइवेट मतलब ये सरकारी अस्पतालों में मुफ्त चिकित्सा सुविधा कितने रुपए तक कवर करेगा ये? ये कवर करेगा बीमा तीस हज़ार रुपये तक का, ऑप्शन नंबर सी। सोलह सितंबर 2020 को किस राज्य की सरकार ने आर्थिक स्पंदन योजना शुरू की है? ठीक है, तो ये उनतीस हज़ार सॉरी सॉरी उनतालीस हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए का ऋण ऋण चुकाने के लिए ये दी जा, दिया जाएगा लाभ। ये किस मतलब स्टेट गवर्नमेंट ने शुरू किया? आर्थिक स्पंदन। कर्नाटक राज्य सरकार की स्कीम है आर्थिक स्पंदन योजना, ऑप्शन नंबर डी। चार सितंबर को वांडा डायमंड लीग 2020 जो ब्रसेल्स बेल्जियम में हुई थी, इसमें इसमें किस धावक ने एक घंटे की दौड़ में इक्कीस दशमलव तीन सौ तीस किलोमीटर की दूरी तय करके नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो ये है धावक Mohammad Farah, option number B. Environmental conservation के लिए आई रखवाली ऐप किसने शुरू किया है? पंजाब ने, ऑप्शन नंबर सी। पहला फेस मास्क एटीएम कहाँ पर शुरू किया गया है? सहारनपुर, उत्तर प्रदेश में। असम सरकार की स्वयं योजना आई है, ये एक पुरानी योजना को फिर से रिलॉन्च किया असम गवर्नमेंट ने। दो लाख जो यूथ हैं, युवा स्टेट के, उनको स्वरोजगार उपलब्ध करवाने की है। और स्वयं का फुल फॉर्म है Swami Vivekananda Assam youth empowerment scheme. Answer हो जाएगा इसमें डी, सारे के सारे सही हैं कथन इसमें। सात सितंबर 2020 को इनमें से किस राज्य सरकार ने अपनी हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स पॉलिसी जारी की है? इन्होंने ये संकल्प लिया है कि 2025 तक इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री के प्रोडक्शन को 100 बिलियन यूएस डॉलर्स की कीमत तक ले जाएंगे। ये कौन से राज्य की पॉलिसी है? तमिलनाडु ने जारी की है पॉलिसी, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किस आईआईटी के स्टार्टअप ने चक्र इनोवेशन जिसका नाम है, इन्होंने चक्र डिकोव करके एक डी कंटामिनेशन डिवाइस डेवलप की है जो एन नाइन्टी फाइव मास्क को पूरी तरीके से सैनिटाइज कर सकती है। तो ये है आईआईटी दिल्ली का जो ये स्टार्टअप है चक्र इनोवेशन। इन्होंने एन नाइन्टी फाइव मास्क को कीटाणु रहित करने के लिए चक्र डिकॉव नाम से एक डी कंटामिनेशन डिवाइस विकसित की है। हाल ही में किस राज्य के उपराज्यपाल ने अधिकारियों के लिए स्मार्ट प्रदर्शन मूल्यांकन रिपोर्ट रिकॉर्डिंग ऑनलाइन विंडो प्रणाली शुरू की है? तो ये शुरू की गई है मनोज सिन्हा के द्वारा, जम यहाँ पर माफ़ कीजिएगा, जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने या फिर यूएन ने अभी सत्रह यंग लीडर्स को पूरे वर्ल्ड से सिलेक्ट किया है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में योगदान दे रहे हैं। सत्रह लीडर्स या सेवनटीन यंग लीडर्स में एक भारतीय भी शामिल हैं, उदित सिंघल, जो दिल्ली में जिनका काम चलता है glass to stand, glass to sand का, ठीक है। तो ग्लास वेस्ट को कम करने के लिए इनका स्टार्टअप है ग्लास टू सैंड। इसके लिए यूनाइटेड नेशंस ने इन्हें सेवनटीन ग्लोब यंग लीडर्स की लिस्ट में शामिल किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सवाल है यूपीपीसीएस के लिहाज से। आंसर है इसका one and two, C both correct. हाल ही में तूफान टेडी जो है ये कहाँ पर पहुँचा था, कहाँ पर आया था? बरमूडा में, ठीक है। उसके बाद US national hurricane centre Miami में इसे कैटेगरी टू हरिकेन नामित किया गया। और चौदह सितंबर को हरिकेन जो है पॉलेट ये बरमूडा में आया था। तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। आंसर हो जाएगा D, all of the above.
यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में भारतीय नौसैनिक विमानन के इतिहास में पहली बार दो महिला अधिकारियों को हेलीकॉप्टर स्ट्रीम में ऑब्जर्वर यानी कि एयरबॉर्न टेक्नीशियन के रूप में शामिल होने के लिए चुना गया है। मतलब एयरफोर्स के इतिहास में पहली बार। ये दो ऑफिसर्स का नाम हमको बताना है। ये लेफ्टिनेंट ऑफिसर्स हैं कुमुदनी त्यागी और रीति सिंह, ऑप्शन नंबर बी। ये एक यूपी जी के संबंधित सवाल है। National coalfield coal India branch northern coalfield limited NCL ने पाँच करोड़ रुपए का अनुदान दिया उत्तर प्रदेश सरकार को पचास एंबुलेंस कोविड नाइन्टीन के लिए खरीदने के लिए। ठीक है, ये जो है याद रखिएगा। बाकी प्रभात कुमार सिन्हा ने जो है योगी आदित्यनाथ जी को चेक सौंपा था। आंसर हो जाएगा इसमें कुल मिलाकर के डी। इसमें पूछ लेंगे कि पचास करोड़ का अनुदान उत्तर प्रदेश को किससे मिला है, तो ये मिला है एनसीएल से, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड से। पचास करोड़ रुपए का अनुदान कोविड नाइन्टीन से लड़ने में सहायता के लिए पचास करोड़ रुपए मिले हैं पचास एंबुलेंस खरीदने के लिए। अभी भारत ने सॉफ्ट लोन प्रोवाइड किया है मालदीव को ढाई सौ मिलियन डॉलर का, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें all of the above D. Operation Sanjeevani आप हमको कमेंट करके बताइए, जो चलाया गया था जून मंथ में, वो किस कंट्री के लिए चलाया था हमने। जर्मनी ने हाल ही में शीत युद्ध की समाप्ति के पश्चात अपना नागरिक अलार्म सिस्टम का पहला राष्ट्रव्यापी परीक्षण किया है, यानी कि मतलब ये कोल्ड वार के बाद ये पहली बार अपना नागरिक अलार्म सिस्टम लेकर के आए हैं, ठीक है। उसके बाद किस ऑर्गेनाइजेशन, मतलब ये एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने Delhi Meerut R R T S corridor के लिए पाँच सौ मिलियन डॉलर प्रदान किए हैं, ठीक है। आंसर हो जाएगा इसमें C, both correct, C both correct. यहाँ पर विच नहीं होगा, आ, ये विच हटा देंगे। एशियन डेवलपमेंट बैंक ये प्रदान कर रहा है 500 मिलियन का ऋण Delhi Meerut R R T S corridor के लिए। प्रधानमंत्री मोदी जी के जन्मदिवस का जो सप्ताह है उसे सेवा सप्ताह के रूप में मनाया जा रहा है, ठीक है, मनाया जा चुका है मतलब। और यूनाइटेड किंगडम ने अभी former Australian prime minister Tony Abbott को बिजनेस एडवाइज़र घोषित किया है। आंसर हो जाएगा इसमें सी, बोथ करेक्ट। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? प्रधानमंत्री जी ने अमृत योजना के अंतर्गत और नमामि गंगे स्कीम के अंतर्गत विभिन्न परियोजनाओं को मंजूरी दी बिहार में, सही है। किन किन परियोजनाओं को मंजूरी दी है bpsc वाले एस्पिरेंट इसको देखिएगा। बिहार का करंट अफेयर जब हम बनाएंगे तो उसमें इसको जो है और विस्तार विस्तार से बताएंगे। ज़ोल्फेग्रा 99 करके ओमान सी में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के पास ईरान की नेवी ने एक्सरसाइज किया था अपना खुद का, ये सही है। आंसर हो जाएगा इसमें C one and two both correct. Tunisia के नए प्रधानमंत्री बने हैं हिशमे मेशिशी, ठीक है। और नाइजीरिया के साथ एक आभासी बैठक हमने की है मैरीटाइम सिक्योरिटी पर और कॉपरेशन पर। भारत ने चीन से विटामिन सी के आयात पर एंटी डंपिंग जांच शुरू की है। तीनों स्टेटमेंट सही है इस मंथ के करंट अफेयर के संबंध में। आंसर हो जाएगा C, all of the above, मतलब D all of the above, तीनों सही। बांग्लादेश ने अभी एक कैंपेन चलाया था अभी दो महीने तक, अशोल चीनी करके, फेक इन्फॉर्मेशन को कर्ब करने के लिए। अशोल चीनी के मतलब है रियल चाइनीज़, तो फेक इन्फॉर्मेशन और रूमर्स को हटाने के लिए उन्होंने चलाया था अशोल चाइनीज़ या अशोल चीनी। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two. हाल ही में अमेरिका स्थित एरोस्पेस और डिफेंस कंपनी नॉर्थरॉप ग्रुमैन ने अपने अंतरिक्ष का नाम किस भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री के नाम पर रखा है? तो कल्पना चावला के नाम पर उन्होंने अपने स्पेस क्राफ्ट का नाम रखा है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इंडिया ने अभी जिबूटी कोड ऑफ कंडक्ट को, को ऑब्जर्वर के तौर पर अप्रूव किया है मैरीटाइम सिक्योरिटी इंडियन ओशन में बढ़ाने के लिए, ठीक है। उसके बाद है कि एक असेसमेंट ऑर्गेनाइजेशन है economic cooperation and development OECD, इन्होंने अनुमान लगाया कि फाइनेंशियल ईयर 2021 में भारत की जीडीपी के विकास में बीस दशमलव जीरो परसेंट की गिरावट आएगी। ये आंकड़ा जो है गलत दिया हुआ है, टेन पॉइंट टू परसेंट की गिरावट माइनस में इन्होंने आंकी है, माइनस बीस परसेंट नहीं। तो आंसर हो जाएगा हमारा ओनली टू, क्योंकि इसमें नॉट करेक्ट पूछा है, ठीक है। ये आंकड़ा जो है बीस परसेंट का नहीं है, ये है दस दशमलव दो परसेंट का माइनस में। कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे जो है इसको ए आई सी टी ई का बेस्ट इंस्टीट्यूट का पुरस्कार मिला है विश्वकर्मा अवार्ड में। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, सारे यहाँ पर सही है इसके बारे में कथन। मेनली जो आपको याद रखना है कि ए आई सी टी ई का ये आपका बेस्ट इंस्टीट्यूट का अवार्ड विश्वकर्मा अवार्ड किसे मिला है? कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे को। प्रोजेक्ट शील्ड के बारे में विचार करना है। प्रोजेक्ट शील्ड तमिलनाडु के पांच जिलों में लॉन्च किया गया है, तिरुचि, पुदुकोट्टई, करूर, पेरम्बलूर और अरियालुर। तो महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराध का मुकाबला करना इसका लक्ष्य है ऑपरेशन शील्ड का। वॉयलेंस फ्री कम्युनिटीज़ क्रिएट की जाएंगी पांच डिस्ट्रिक्ट में और इसको इंटरनेशनल जस्टिस मिशन के साथ मिलकर के संचालित किया जा रहा है। सारे आंसर यहाँ पर सही है, सारे कथन, आंसर हो जाएगा डी। ये भी काफ़ी ज़रूरी क्वेश्चन है। हाल ही में कौन सा ऐसा देश है जो संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित सॉवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश बना है, ठीक है। और इससे ये साढ़े सात सौ मिलियन यूरो या फिर कह सकते हैं आठ सौ नब्बे मिलियन डॉलर जुटाएगा। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें मैक्सिको है ये, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यूएन से रिलेटेड सॉवरेन बॉन्ड जारी करने वाला पहला कंट्री पूरे विश्व का है मैक्सिको।
पिगरी मिशन के बारे में सही कथन चुनना है। मेघालय में शुरू किया गया है 209 करोड़ रुपए के आउटले के साथ, ठीक है। एनसीडीसी यानी कि नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन और लाइव स्टॉक इंटरप्राइजेस उन्नति सोसाइटीज़ के संचालन में हो रहा है। मेन ऑब्जेक्टिव है डेढ़ सौ करोड़ रुपए का ये जो है मतलब नेक्स्ट तीन ईयर में मेघालय को पॉर्क प्रोडक्शन में यानी कि सुअर के मांस उत्पादन में सेल्फ सफिशिएंट आत्मनिर्भर बनाना है। तो कुल मिलाकर इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. ठीक है, कम से कम ये ध्यान रखिएगा कि मतलब लक्ष्य क्या है कि मेघालय को सेल्फ सफिशिएंट बनाना है पॉर्क में यानी सुअर के मांस में, और जो एनुअल इंपोर्ट होता है भारत में सुअर के मांस का डेढ़ सौ करोड़ रुपए का, उसको पूरी तरीके से ख़त्म करना है। 9 september 2020 को डॉक्टर हर्षवर्धन ने डब्ल्यू एच ओ के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के तिहत्तरवें सत्र में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भाग लिया और तिहत्तरवां सेशन जो है इसको होस्ट कर रहा है थाईलैंड। आंसर हो जाएगा सी, बोथ करेक्ट। अगला स्टेटमेंट है कि अविक सरकार को पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का चेयरपर्सन बनाया गया है, सही है। और समीर खरे जो हैं न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए हैं एडीबी के, ये भी सही है। और बॉलीवुड एक्टर राजपाल यादव को क्या बनाया गया है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का हेड? नहीं, प्रेसिडेंट बने हैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के परेश रावल। तो नॉट करेक्ट वाला हो जाएगा ओनली थर्ड। अभी हमको बताना है कि अभी टाइफून हैशन नाम से कहाँ पर आया था। टाइफून हैशन कहाँ से आया ये आप जो है हमको कमेंट करके बताइए।